नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, हमारी एक मास्टर वीडियो हिंदी की यहाँ पर होगी, जिसमें हम हमारी हिंदी के जो इम्पोर्टेंट व्याकरण के टॉपिक बचे हुए हैं, कुछ टॉपिक व्याकरण के हम कवर कर चुके हैं, कुछ टॉपिक हमारे बचे हुए थे जिसके बारे में मैंने आपको पहले कहा था कि इसका एक सिंगल वीडियो आएगा और आपके बचे हुए सारे टॉपिक्स यहाँ पे कवर हो जाएंगे। तो आज हम इस मास्टर वीडियो में वो जो बचे हुए टॉपिक हैं उनको यहाँ पे कवर करेंगे। क्या-क्या हम ऑलरेडी कर चुके हैं और क्या-क्या आज के इस मास्टर वीडियो में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, किन चीज़ों को हम कवर करेंगे, जल्दी से उसके बारे में यहाँ पर बात करते हैं और फिर आज की मास्टर वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, हमने हिंदी की व्याकरण को शुरू किया था, हम हिंदी भाषा के विकास को पढ़ चुके हैं, जिसके अंदर हमने हिंदी भाषा के पूरे विकास को पढ़ा, राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी को पढ़ा, आर्टिकल, देवनागरी लिपि का विकास, इसको भी हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और साथ में विश्व हिंदी सम्मेलन भी हमने देख लिए थे। वर्णमाला पूरा टॉपिक हम कवर कर चुके हैं, तो ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं उनको हम कर चुके हैं। साथ में हमने पूरे संधि को यहां पर कवर कर लिया है, तो ये वाला टॉपिक भी आपका ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। इसके अलावा हम अभी शब्द संरचना को पढ़ रहे थे और इसके अंदर हम पद के बारे में बात कर रहे थे कि पद पांच प्रकार के होते हैं, जिसमें हमने संज्ञा को पढ़ लिया, सर्वनाम को पढ़ लिया, क्रिया को पढ़ लिया और कारक को भी हमने पढ़ लिया है, ठीक है। ये सारी चीजें हम कवर कर चुके हैं। आज के मास्टर वीडियो में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, देखिए इतना सिलेबस हम कवर कर चुके हैं और आज की मास्टर वीडियो के बाद आपका लगभग पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। केवल दो टॉपिक बचेंगे जिनके दो मास्टर वीडियोस आएंगे, उनके बारे में भी हम आगे बात करेंगे। देखिए आज के वीडियो में जो आपके पद के रिमेनिंग भाग हैं उनको हम यहाँ पे कवर करेंगे, जिसमें आपका होगा visheshan, इसके अलावा अव्यय जिसमें आपका kriya visheshan और बाकी की सारी चीजें इसमें शामिल होंगी। इन दोनों को करने के बाद हम आज के वीडियो में लिंग के बारे में बात करेंगे, वचन के बारे में बात करेंगे, alankar हम यहाँ पर पढ़ेंगे, विराम चिन्हों से रिलेटेड सारी जानकारी हम देखेंगे और vakya parichay वाला टॉपिक भी आपका यहीं पे कवर हो जाएगा। तो कितना सिलेबस आपका कवर हो जाएगा, ये चीज़ें ऑलरेडी हो चुकी हैं और संधि आपकी हो चुकी है। केवल आपका शब्द भंडार, इनके बारे में हम जल्दी एक वीडियो बनाएंगे जिससे आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो शब्द हैं वो कवर हो जाएं, बाकी आपका पूरा व्याकरण कवर हो जाएगा। इसके बाद जैसे मैंने आपको कहा दो टॉपिक आपके रह जाएंगे जो पढ़ने वाले टॉपिक्स हैं जिनके नोट्स ज़रूरी हैं बनाने। एक होगा पत्र लेखन वाला ये वाला सेक्शन और एक होगा हिंदी साहित्य। तो अगले हफ्ते आपका नवंबर 10 तारीख से पहले इसके ऊपर मास्टर वीडियो आएगा और उसके बाद इसके ऊपर मास्टर वीडियो आएगा, पूरा हिंदी आपका यहाँ पे कवर हो जाएगा। तो आज के मास्टर वीडियो में हम इन महत्वपूर्ण टॉपिक्स को यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को शुरू करते हैं।
जैसे हमने बात करी कि हम पद के बारे में पढ़ रहे थे, तो वहीं से शुरू करेंगे जहां हमने लास्ट पार्ट में छोड़ा था। देखिए, पद के बारे में हम पढ़ रहे थे कि पद क्या होता है। जब कोई शब्द स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त होता है तो वह शब्द कहलाता है, और जब वही शब्द किसी वाक्य में प्रयुक्त होता है तो उसे पद कहते हैं। ठीक है, और इसी पद के हम भेद पढ़ रहे थे कि पद के पांच भेद होते हैं। कौन-कौन से इसके भेद होते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, kriya visheshan और अव्यय, जिसमें हम ये तीनों को पढ़ चुके हैं। आज हम पहले visheshan और फिर अव्यय के बारे में बात करेंगे। इसी में हम kriya visheshan को पढ़ जाएंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो पद की डेफिनेशन आपको याद करनी है, पूछा जा सकता है कि स्वतंत्र शब्द को क्या कहते हैं, वाक्य में प्रयुक्त शब्द को क्या कहते हैं। चलिए सबसे पहले बात करेंगे visheshan के बारे में। visheshan जिसे इंग्लिश में एडजेक्टिव बोला जाता है। डेफिनेशन क्या है? संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द visheshan कहलाते हैं। यानी कि ऐसे शब्द जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उनको हम visheshan कहते हैं। जैसे काली गाय अधिक दूध देती है, तो गाय है यहाँ पर क्या आपकी संज्ञा, और इसकी विशेषता बता रहा है ये काली शब्द कि गाय कैसी है, काली है, दूध दे रही है, कितना दूध दे रही है, अधिक दूध देती है। तो यहाँ पर आपका काली और अधिक ये दोनों क्या हैं, ये दोनों आपके visheshan हैं जो संज्ञाओं की विशेषता बता रहे हैं। उसी प्रकार चरित्रवान व्यक्ति अच्छे कर्म करता है, तो व्यक्ति यहाँ पर संज्ञा है, इसकी विशेषता कौन बता रहा है, चरित्रवान यहाँ पर बता रहा है। इसी प्रकार कर्म है, कर्म कैसे हो, अच्छे कर्म करता है, तो कर्म की विशेषता ये अच्छा बता रहा है। तो वो शब्द जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे हम कहते हैं क्रिया आपका visheshan. इसे आपको याद करना है, ठीक है। इसी प्रकार लाल घोड़ा दौड़ रहा है, तो यहां पर घोड़ा है, इसकी विशेषता बता रहा है लाल, कि घोड़ा कैसा है, लाल घोड़ा है, ठीक है। तो ये हमने डेफिनेशन देखी, बेसिक सी चीज थी। साथ साथ में मैं आपको ये भी बताते हुए चलूंगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन यहां से आपसे बनते हैं, वो सारी चीजें हम यहां पर देखेंगे। तो पहली चीज आपको visheshan जानना था, visheshan हमने कवर किया। दूसरी बात जो पूछी जाती है विशेष्य, दो बातें आपको याद करनी है, एक visheshan और एक विशेष्य, ठीक है। visheshan वो होता है जो विशेषता बता रहा है, वह शब्द जो विशेषता बता रहा है। जैसे यहां पर काली है, ये क्या है, visheshan है। यहां पर अधिक है, ये क्या है, ये visheshan है। जिसकी विशेषता बताई जाती है, जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताई जाती है उसे विशेष्य बोला जाता है, ठीक है। जैसे यहां पर गाय शब्द क्या है, ये विशेष्य है। यहां पर दूध क्या है, ये विशेष्य है, जिसे उद्देश्य भी कहते हैं। तो दो बातें क्वेश्चन आपसे बनती है कि बताइए इसमें visheshan क्या है, बताइए इसमें विशेष्य या उद्देश्य क्या है। तो visheshan वो शब्द जो विशेषता बता रहा है और विशेष्य वो शब्द जिसकी विशेषता बताई जा रही है, इसे आपको याद करना है, ठीक है। जैसे यहां पर अगर आप देखें, मोटा लड़का हंस रहा है, तो यहां पर लड़के की विशेषता बता रहा है मोटा, तो लड़का यहां पर क्या है, विशेष्य है, क्योंकि इसकी विशेषता बताई जा रही है और कैसा है, मोटा, ये विशेषण यहां पर हो जाएगा। तो ये विशेष्य और विशेषण, इनको लेकर क्वेश्चन बनता है, एक आपको ये याद करना है, ठीक है। चलिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको बहुत ही सिंपल तरीके से साधारण भाषा में सारी चीज़ें समझाते हुए चलूं, जिससे आपके सारे टॉपिक क्लियर हो जाएंगे। और यकीन मानिए, अगर आप वीडियो को बड़े ध्यान से देखते हैं, जो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ उनको बड़े ध्यान से आप समझने की कोशिश करते हैं, तो आपको ये सारी चीज़ें यहीं पर याद हो जाएंगी, आपको दोबारा किताब खोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। चलिए, एक नोट है यहाँ पर जो आपको याद करना है। मैंने आपको विशेषण और विशेष्य के बारे में बताया। देखिए, वाक्य में स्थान की दृष्टि से विशेषण दो प्रकार के होते हैं। एक होता है उद्देश्य विशेषण, या जिसे हम विशेष्य विशेषण कहते हैं, और एक होता है विधेय विशेषण। ऐसे विशेषण जो विशेष्य के ठीक पहले आते हैं उनको उद्देश्य विशेषण कहते हैं, और ऐसे विशेषण जो विशेष्य के ठीक बाद में आते हैं उनको विधेयक विशेषण कहते हैं। जैसे कि देखिए, हमने बात करी कि विशेषण दो प्रकार के होते हैं, एक होता है उद्देश्य विशेषण और एक होता है आपका विधेय विशेषण। उद्देश्य विशेषण वो विशेषण होते हैं जो किसी संज्ञा या सर्वनाम के ठीक पहले आते हैं और जो उनके बाद आते हैं उनको विधेय कहते हैं। जैसे हम यहाँ पर पहला है हरी चूड़ियां, तो यहाँ पर विशेषण पहले आया है, तो ये कौन सा विशेषण होगा, उद्देश्य विशेषण। इसी प्रकार आदमी विद्वान है, यहां पर विशेषण बाद में आया है, तो ये हो जाएगा आपका विधेय विशेषण। हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए, बताइए उद्देश्य विशेषण क्या है। कई बार व्याकरण में आपसे परिभाषा भी पूछ ली जाती है कि वे विशेषण जो संज्ञा या सर्वनाम के पहले प्रयुक्त होते हैं उनको क्या कहते हैं, इस प्रकार के उनको उद्देश्य विशेषण बोला जाता है, ठीक है। तो एक ये नोट था जो आपको याद करना था, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे विशेषण के भेद के बारे में। मैंने आपको विशेषण की परिभाषा बताई, उसके विशेषण और विशेष्य में हमने डिफरेंस को देखा, उनको पहचाना। उसके बाद हमने विशेषण के स्थान के आधार पर प्रकार देखे कि दो प्रकार के होते हैं। उम्मीद है अभी तक ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात करेंगे विशेषण के भेद के बारे में। विशेषण के मूलतः चार भेद होते हैं। जो एडजेक्टिव होते हैं ये कितने प्रकार के होते हैं? ये चार प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं एडजेक्टिव? तो देखिए, पहला है सर्वनामिक विशेषण, जिसे हम संकेतवाचक विशेषण भी बोलते हैं। कई बार आपको परीक्षा में अगर सर्वनामिक विशेषण ना देकर संकेतवाचक विशेषण दे दे, दोनों एक ही है। इंग्लिश में इसे डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बोला जाता है।
दूसरा है गुणवाचक विशेषण, तीसरा है संख्यावाचक विशेषण और चौथा है परिमाणवाचक विशेषण। ठीक है, तो विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? विशेषण मूलतः चार प्रकार के होते हैं। अब इन चारों के बारे में हम एक एक करके डिटेल में पढ़ते हुए चलेंगे। ठीक है, चलिए, सबसे पहला है हमारा सर्वनामिक विशेषण। सर्वनामिक विशेषण क्या होते हैं? विशेषण के रूप में प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम को सर्वनामिक विशेषण बोला जाता है। देखिए, वे सर्वनाम जो विशेषण के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं, विशेषण के रूप में इस्तेमाल होते हैं, उनको हम सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। सिंपल भाषा की बात करें तो वो सर्वनाम शब्द जो संज्ञा से पहले आकर उनकी ओर संकेत करते हैं, उन्हें सर्वनामिक विशेषण या संकेतवाचक विशेषण कहते हैं। सिंपल सी बात है, सर्वनामिक विशेषण क्या होंगे? वो सर्वनाम जो विशेषण के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं सर्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल आप देखें, यह महल किसका है? यहां पर जो यह शब्द है ये सर्वनाम नहीं है, ये यहां पर विशेषण है। ठीक है, कौन सा विशेषण है? सर्वनामिक विशेषण है। इसी प्रकार वे लड़के इधर आ रहे हैं, यहाँ पर वे क्या हैं? ये उन लड़कों की विशेषता बता रहा है, तो ये इधर आ रहे हैं, कौन से लड़के? वे लड़के, ये भी यहाँ पर विशेषण है। ऐसी साड़ी हम भी खरीदेंगे, ये भी क्या है? यहाँ पर ये तीनों चीजें सर्वनाम नहीं है, विशेषण है। अब इनकी पहचान कैसे होगी कि ये सर्वनाम है या विशेषण है? तो इसके लिए हम एक नोट यहाँ पे कवर करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद करते हुए चलना। ठीक है, सर्वनामिक विशेषण क्या होते हैं, डेफिनेशन हमने देखी। अब बात करेंगे सर्वनाम और सर्वनामिक विशेषण में अंतर क्या होता है। कैसे हम कह सकते हैं कि यहां पर जो ये यह है ये सर्वनाम है, ठीक है, और यहां पर जो यह है ये विशेषण है। इसको समझते हुए चलते हैं। देखिए, जो संज्ञा के स्थान पर आता है वो सर्वनाम है, जो संज्ञा के साथ आता है वो सर्वनामिक विशेषण है। हमने संज्ञा और सर्वनाम ऑलरेडी कवर किया है। सीधी सी बात, जो विशेषण संज्ञा के स्थान पर आ जाए, जो संज्ञा के स्थान पर आ जाए वो सर्वनाम कहलाते हैं, और जो संज्ञा के साथ आते हैं वो सर्वनाम आपके विशेषण कहलाते हैं। एग्जाम्पल से समझिए। पहला है यह लड़का है। अब आप जो यह शब्द है इसे किसी भी संज्ञा के साथ रिप्लेस करके देखिए, क्या ये रिप्लेस हो सकता है? जैसे हमने बोला यह लड़का है, मैं कह दूं राम लड़का है, श्याम लड़का है, रवि लड़का है, सूरज लड़का है, कोई भी संज्ञा यहां पर आ सकती है। यानी कि जो यह शब्द है ये किसी संज्ञा के बदले यहां पर आया है, तो ये क्या हो जाएगा? अगर संज्ञा के बदले आया है तो ये सर्वनाम है। दूसरा समझिए, उसने अर्पित से झगड़ा किया। अब इस उसने को रिप्लेस करके देखिए, राम ने अर्पित से झगड़ा किया, रमेश ने अर्पित से झगड़ा किया, तो ये भी किसी ना किसी संज्ञा की जगह पर यहां पर आया है, तो ये भी क्या है, सर्वनाम है। ठीक है, वह बहुत होशियार है। अब इसको चेंज करके देखिए, वह को किसी भी संज्ञा के साथ आप रिप्लेस करके देखिए कि रवि बहुत होशियार है, ठीक है, राम बहुत होशियार है, सूरज बहुत होशियार है, तो यहां पर आप रिप्लेस कर जाएंगे, तो ये भी क्या है, सर्वनाम है। ये तीनों के तीनों यहां पर जो सर्वनाम यूज हुए हैं, ये तीनों, ये आपके संज्ञा के स्थान पर आए हैं, इसीलिए इनकी जगह पर कोई संज्ञा आ सकती है। ठीक है, अब इसको देखिए, यह किताब मेरी है, क्या आप इसकी जगह पर किसी संज्ञा को ला सकते हैं? आप इसे नहीं ला सकते, क्योंकि किताब क्या है, ये खुद एक संज्ञा है, वो इसकी विशेषता बता रहा है। ठीक है, कि ये जो किताब है ये मेरी है, तो ये उसकी ओर इशारा किया जा रहा है। तो यह जो यहाँ पर यह है, ये क्या है, ये संज्ञा के साथ आया है। ठीक है, उसकी ओर इशारा कर रहा है, तो ये संज्ञा के साथ आया है, तो ये visheshan होगा, क्योंकि हमने ऊपर डेफिनेशन पढ़ी, जो संज्ञा के साथ आएगा वो visheshan, जो संज्ञा के स्थान पर आएगा वो सर्वनाम। तो यह यहाँ पर संज्ञा के साथ आया है। यह लड़का सुशील है, क्या यहां पर अब आ सकता है? लड़का खुद में संज्ञा है, ये उसकी ओर इशारा कर रहा है, तो ये संज्ञा के साथ आया है, संज्ञा के स्थान पर नहीं आया है। वह आदमी हमारा मित्र है, आदमी यहां पर संज्ञा है, उसकी ओर इशारा किया जा रहा है। ठीक है, तो सिंपल सी तौर पर आपने किस तरीके से पहचानना था कि आप इसकी जगह पर किसी संज्ञा को रख कर देखिए, क्या वो आ सकता है? अगर आ सकता है तो वो सर्वनाम होगा, अगर नहीं आ सकता, यहाँ पर संज्ञा नहीं आ पा रही, तो ये क्या हो जाएगा, ये यहाँ पर सर्वनामिक visheshan हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये आपका क्लियर यहाँ पर हो गया होगा। तो ये सर्व आपके visheshan का पहला भेद जो हमने यहाँ पर पढ़ा, सर्वनामिक visheshan. चलिए नेक्स्ट है हमारा गुणवाचक visheshan, जो दूसरा प्रकार है इसका, अब हम यहां पर उसको देखेंगे। गुणवाचक visheshan क्या होते हैं? जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुण, दशा, स्वभाव, स्थिति, रूप, रंग, आकार, दिशा, भाव का बोध कराते हैं, यानी कि जो संज्ञा शब्द हमें संज्ञा या सर्वनाम के किसी भी गुण का हमें बोध कराते हैं, चाहे उसके गुणों की बात करें, उसकी स्थिति की बात करें, स्वभाव की बात करें, रंग, रूप, आकार, किसी भी गुण का हमें बोध कराते हैं, उन्हें गुणवाचक कहते हैं। जैसे रीना ने लाल सूट पहना है, तो सूट कैसा है, लाल है, तो ये हमें उसके रंग का बोध करा रहा है। ठीक है, राहुल पैर में नुकीली कील चुभ गई, तो राहुल के पैर में नुकीली कील, चुभ गई, कैसी कील थी? कील चुभी है, कैसी थी? नुकीली थी, ये उसके आकार का बोध करा रहा है। राधा बहुत दुबली है, ये भी उसके आकार का बोध यहाँ पर करवा रहा है। तो वो visheshan जो किसी संज्ञा या सर्वनाम के हमें विशेष गुण के बारे में कि वो कैसा है, काला है, मोटा है, पतला है, क्या उसका रंग है, क्या उसकी स्थिति है, उसका स्वभाव है, उसके बारे में बताता है, उसके किसी भी गुण के बारे में हमें बताता है, तो वो क्या हो जाएगा? वो आपका गुणवाचक visheshan हो जाएगा। इसे आपको याद करना है, ठीक है। सिंपल सी बात, इतना डिटेल में नहीं जाता, बस आपको इतना याद करना है, वो visheshan जो किसी भी संज्ञा या सर्वनाम की क्या बता देते हैं, उसके गुण के बारे में बता देते हैं, उसे उसके विशेष गुण की जानकारी देते हैं, उनको आपकर गुणवाचक visheshan कहते हैं। जैसे हमने यहाँ पर एग्जाम्पल देखे। अगला है हमारा संख्यावाचक visheshan. संख्यावाचक visheshan क्या होते हैं? जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हैं उन्हें संख्यावाचक visheshan कहते हैं, ठीक है। देखिए, ऐसे आपके visheshan जो किसी भी संज्ञा या सर्वनाम के, क्योंकि हमने ऊपर डेफिनेशन में पढ़ा visheshan क्या होते हैं, visheshan संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। सर्वनामिक visheshan उनकी ओर इशारा करते हैं, उनके बारे में बताते हैं। गुणवाचक visheshan उनके गुणों को बताते हैं। संख्यावाचक visheshan उनकी संख्या को बताते हैं कि वो कितने हैं, ठीक है। ये आपको याद करना है। संख्यावाचक visheshan आपके दो प्रकार के होते हैं, एक होता है निश्चित संख्यावाचक और एक होता है अनिश्चित संख्यावाचक। निश्चित संख्या यानी कि जहां पे संख्या निश्चित हो, जैसे 10, 20, हजार, और अनिश्चित की बात करें जहां पे संख्या अनिश्चित हो, जैसे कुछ, कई, सब कुछ, इस तरीके से, ठीक है। एग्जाम्पल से समझते हैं। पार्क में चार बच्चे खेल रहे हैं, तो बच्चे खेल रहे हैं, इसकी यहाँ पर कितने बच्चे खेल रहे हैं तो पूरा प्रॉपर बता रहा है चार बच्चे खेल रहे हैं। तो यहाँ पर कौन सा visheshan हो गया? संख्यावाचक visheshan हो गया, वो भी निश्चित संख्यावाचक। ये संख्या बता रहा है संख्या की, ठीक है। सर्कस में पांच कुत्ते साइकिल चला रहे हैं, तो कुत्ते कितने हैं? पांच हैं, ठीक है। उनके बारे में इसने विशेष जानकारी दे दी। जो भी हमें किसी भी संज्ञा या सर्वनाम के बारे में विशेष जानकारी देता वही visheshan होता है। तो कुत्ते के बारे में इसने जानकारी दे दी कि पांच कुत्ते हैं, ये भी एक संख्या है, निश्चित है, तो निश्चित संख्यावाचक visheshan है। बाहर कुछ बच्चे खेल रहे हैं, तो यहाँ पर बच्चे तो हैं, उसकी विशेषता भी बता दी कि कुछ बच्चे हैं, लेकिन कितने हैं ये क्लियर नहीं है, तो ये क्या है? ये अनिश्चित संख्या वाचक हो जाएगा। इसी प्रकार थोड़ा पानी पी लो, ये भी आपका अनिश्चित संख्या वाचक हो जाएगा। कुछ पैसे निकाल लो, ये भी आपका क्या हो जाएगा? अनिश्चित संख्यावाचक यहाँ पर हो जाएगा। इसे भी आपको याद करना है, क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो ये हमने तीन भेद यहाँ पर जान लिया। अब हम बात करेंगे चौथे भेद के बारे में, जो है परिमाणवाचक visheshan. परिमाणवाचक visheshan वो visheshan होते हैं जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की मात्रा का हमें बोध कराते हैं, यानी उनके परिमाण के बारे में जानकारी देते हैं, उनका मैग्नीट्यूड कितना है, जिनको हम गिन नहीं सकते उसमें हम परिमाणवाचक लगाते हैं। जैसे 10 किलो है, 5 किलो है, जिनको केवल मापा जा सकता है, काउंट नहीं किया जा सकता। जहां पे काउंट की बात होगी वहां पर संख्यावाचक, जहां पे मापने की बात होगी वहां पर परिमाणवाचक। जैसे 2 किलो, 4 मीटर, बहुत घी, ये सब क्या है यहाँ पर, ये सारे के सारे आपके परिमाणवाचक विशेषण हैं। परिमाणवाचक विशेषण भी आपके दो प्रकार के होते हैं, एक होता है निश्चित परिमाणवाचक, एक होता है अनिश्चित परिमाणवाचक। जहां पे हमें निश्चित परिमाण के बारे में जानकारी मिल जाए, यानी कि 10 किलो, 5 किलो, इस तरीके से। और जहां पर हमें अनिश्चित जानकारी मिले, जैसे बहुत सारा घी, थोड़ा बहुत दूध, ये सब क्या है, दूध आप माप सकते हो, दूध को आप गिन नहीं सकते, ठीक है, घी को भी आप माप सकते हो, लेकिन हमने आगे लगा दिया थोड़ा बहुत, थोड़ा घी, थोड़ा दूध, तो ये सारी चीजें हो जाएंगी परिमाणवाचक। तो इसको आपको यहाँ पर याद करना है, ये क्या हो जाएगा, ये आपके परिमाणवाचक विशेषण हो जाएगा। तो हमने विशेषण को यहाँ पे कवर कर लिया है। जल्दी से क्विक रिवीजन हम यहाँ पर विशेषण का कर देते हैं। हमने बात करी विशेषण क्या होता है, तो हमने बोला ऐसे शब्द जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उनको विशेषण कहते हैं, ठीक है। फिर हमने बात करी भाई ये विशेष्य क्या होता है, तो ऐसे शब्द जिनकी विशेषता बताई जाती है उनको विशेष्य बोला जाता है। विशेष जो विशेषण होते हैं स्थान के आधार पे दो प्रकार के होते हैं। अगर विशेषण किसी संज्ञा या सर्वनाम के पहले लग जाता है तो उसको उद्देश्य विशेषण बोलते हैं, और अगर वो संज्ञा या सर्वनाम के बाद में लगता है तो उसे आपका विधेय विशेषण बोला जाता है। विशेषण के मूलतः चार भेद होते हैं। पहला सर्वनामिक विशेषण, ऐसे सर्वनाम जो संज्ञा के साथ आते हैं और उसकी ओर इशारा करके उसकी विशेषता के बारे में बताते हैं, उन्हें सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। डिफरेंस क्या होता है, पहचानना कैसे है, हमने ऊपर देखा। दूसरा गुणवाचक विशेषण, जो किसी भी संज्ञा या सर्वनाम के किसी भी गुण के बारे में बता दे वो गुणवाचक। तीसरा संख्यावाचक, ऐसी चीजें जो गिनी जा सके उनमें आ जाती हैं संख्यावाचक, ठीक है, जैसे बच्चे हैं, विद्यार्थी हैं, सारे को हम गिन सकते हैं। और चौथा हमने देखा परिमाणवाचक, जिनको गिन नहीं सकते, केवल मापा जा सकता है, जैसे 10 किलो, 5 किलो दूध हो गया, ये सारी चीजें मापी जा सकती हैं, गिनी नहीं जा सकती। तो ये था आपका परिमाणवाचक। अब हम बात करेंगे यहाँ पर जो अव्यय हैं इनके बारे में, जिसमें हम kriya visheshan को कवर करेंगे, ठीक है।
अब हम बात करेंगे अव्यय के बारे में। अव्यय जो होते हैं ये चार प्रकार के होते हैं, इसके चार भाग होते हैं, उन चारों के बारे में हम बा, बात करेंगे। अव्यय के भेद पूछे जाते हैं, कौन-कौन से इसके भेद होते हैं वो सब हम देखेंगे। पहले जानते हैं ये होते क्या हैं। अव्यय यानी अविकारी शब्द, ऐसे शब्द जिनमें लिंग, वचन, पुरुष, कारक इनके कारण कोई भी विकार नहीं आता है, उन्हें अव्यय कहा जाता है, यानी अविकारी शब्द कहा जाता है। अगर आपको एग्जाम में देखिए यहां से क्वेश्चन बनता है पहचानने के लिए कि इनमें से विकारी और अविकारी शब्द का आप बताइए कौन सा है, तो याद रखना संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और visheshan ये सारे आपके विकारी शब्द होते हैं जो आपके लिंग, वचन, पुरुष, कारक इनके आधार पर चेंज होते रहते हैं, ठीक है। लेकिन जो अव्यय हैं, ठीक है, वो कभी भी चेंज नहीं होता, इसीलिए इसे अविकारी शब्द कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल से समझिए, राम धीरे धीरे चलता है, यहां पर धीरे धीरे अव्यय है, ठीक है। रमा धीरे धीरे चलती है, हम धीरे धीरे चलते हैं। हमने पहले में पुरुष यहां पर था, यहां पर स्त्रीलिंग हुआ, यहां पर बहुवचन हो गया। कोई चेंज आया धीरे धीरे में? कोई चेंज नहीं आया, चाहे राम हो, चाहे रमा हो, चाहे यहां पर हम हो, कोई भी लिंग हो, कोई भी वचन हो, ये कभी भी चेंज नहीं होता है। ऐसे शब्दों को अव्यय यानी अविकारी शब्द बोला जाता है, ठीक है। अब बात करेंगे अव्यय के भेद के बारे में। इसके होते हैं चार भेद। कौन-कौन से? एक होता है kriya visheshan, जिसे एडवर्ब कहते हैं, प्रविशेषण भी कहते हैं। संबंध बोधक, जिसे प्रीपोजिशन कहते हैं। तीसरा होता है समुच्चय बोधक, जिसे कंजक्शन कहते हैं। और चौथा होता है विस्मयादि बोधक, जिसे इंटरजेक्शन कहते हैं। अब इन चारों के बारे में हम पढ़ेंगे, यहां से भी आपके क्वेश्चन पेपर में बन जाते हैं, तो चलिए उनको यहां पर देख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे kriya visheshan या प्रविशेषण के बारे में, जिसे इंग्लिश में एडवर्ब कहते हैं। देखिए, जो आपका visheshan होता है वो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है। जो kriya visheshan होता है ये आपके क्रिया की विशेषता बताता है, ये आपके visheshan की विशेषता भी बताता है, इसीलिए इसे प्रविशेषण भी कहते हैं। तो एडवर्ब आपके एडजेक्टिव और वर्ब दोनों की विशेषताएं यहां पर बताता है, ठीक है, इसीलिए इसका नाम क्या है, kriya visheshan. डेफिनेशन पढ़ते हैं। वे शब्द जो क्रिया विशेषणों की विशेषता बतलाते हैं kriya visheshan कहे जाते हैं। जैसे वह बहुत तेज दौड़ता है, क्रिया हो रही है दौड़ने की, इसकी विशेषता बता रहा है कि वो तेज दौड़ता है, और तेज की भी विशेषता बता रहा है कि वो बहुत तेज दौड़ता है। तो ये क्या है यहां पर बहुत, ये kriya visheshan है, ठीक है, और ये कभी भी चेंज नहीं होगा क्योंकि ये अव्यय के अंदर हम इसको पढ़ रहे हैं, ठीक है। श्याम धीरे धीरे चलता है, तो चलने की विशेषता बता रहा है कि वो धीरे धीरे, तो यहां पर क्रिया हो रही है चलने की, क्रिया की जो विशेषता बता दे वो क्या होता है, kriya visheshan होता है। जो visheshan की विशेषता बता दे वो क्या होता है, वो kriya visheshan होता है।
यहाँ का वातावरण सदा शांत रहता है। क्रिया क्या है? शांत रहने वाली। इसकी विशेषता बता रहा है कि वो हमेशा शांत रहता है, ये kriya visheshan है। रमेश अत्यधिक तेज छात्र है, तो छात्र की विशेषता बताता है तेज, और इसकी भी विशेषता बता रहा है कि अत्यधिक तेज छात्र है। तो ये क्या है यहाँ पर? kriya visheshan है। अब क्लियर हो गया होगा, kriya visheshan वे शब्द जो किसी क्रिया या किसी विशेषण की विशेषता बता दें वो kriya visheshan कहलाते हैं। ठीक है, अर्थ की दृष्टि से अगर हम kriya visheshan ke bhed की बात करें तो इसके चार भेद होते हैं, ये पूछे जाते हैं। ठीक है, पहला है स्थानवाचक। जिस kriya visheshan से क्रिया की स्थिति या दिशा का बोध होता है उसे स्थानवाचक kriya visheshan कहते हैं। हमने पहले kriya visheshan के बारे में बात करी, अब उसके प्रकार पूछे जाते हैं आपसे कि बताइए इसमें कौन सा kriya visheshan है, स्थानवाचक है, परिमाणवाचक है, कौन सा वाला है। ठीक है, कालवाचक है, कौन सा kriya visheshan है। ठीक है, तो उसके भी टाइप्स आपको पढ़ने होंगे, वो भी पेपर में पूछे जाते हैं। तो ऐसा kriya visheshan जो हमें क्रिया की स्थिति या दिशा यानी उसके स्थान के बारे में जानकारी दे दे, उसमें स्थानवाचक kriya visheshan होता है। ये kriya visheshan कहाँ का उत्तर बताते हैं, यानी अगर आपको कोई सेंटेंस दे दिया जाए, जैसे हम बाहर जाएंगे, आप यहाँ पर प्रश्न कीजिए हम कहाँ जाएंगे, अगर उत्तर मिल जाता है तो यहाँ पर जो ये बाहर है ये क्या है, स्थानवाचक kriya visheshan है। ठीक है, ऑप्शन में है हम बाहर जाएंगे, हमने प्रश्न किया कहाँ जाएंगे, आंसर आया बाहर जाएंगे। तुम दाएं मुड़ोगे, कहाँ मुड़ोगे, दाएं मुड़ोगे, आंसर आया, ये kriya visheshan हो जाएगा कौन सा वाला, स्थानवाचक। राम भीतर सो रहा है, कहाँ सो रहा है, तो ये भी स्थान बता रहा है, तो ये सब आपके क्या हो जाएंगे, स्थानवाचक kriya visheshan. पहले आपको पहचानने में आना चाहिए kriya visheshan क्या है, फिर आपको उसके टाइप पता होने चाहिए। अगर ये kriya visheshan है तो कौन सा वाला है, क्या ये परिमाण वाला है, काल वाला है या स्थान वाला है, जो हमें कहाँ का उत्तर दे दे, जहां से हमें किसी भी क्रिया की स्थिति, दशा या उसके स्थान का बोध हो जाए, वो स्थानवाचक आपके kriya visheshan होते हैं, जैसा हमने यहाँ पर देखा। सिंपल सी चीज आपको याद करनी है ये वाली, जो कहाँ का उत्तर हमें दे दें। ठीक है, इसी प्रकार दूसरा होता है कालवाचक। जिस kriya visheshan से क्रिया के होने का समय ज्ञात होता है, ठीक है, वहां पर कालवाचक आता है। ये kriya visheshan कब का उत्तर देते हैं, जैसे स्थानवाचक कहाँ का उत्तर दे रहे थे, ये कब का उत्तर देते हैं। जैसे अब ऐसी बात नहीं होगी, हमने प्रश्न किया कब नहीं होगी, उसने कहा अब नहीं होगी, तो अब क्या है यहां पर, कालवाचक आपका kriya visheshan है।
वह प्रतिदिन स्नान करता है, नहाने की क्रिया हो रही है, कैसे हो रही है, कब नहाता है, तो हमने कहा प्रतिदिन नहाता है, तो प्रतिदिन भी क्या हो गया यहां पर, कालवाचक kriya visheshan हो गया। ठीक है, तो इसको आपको याद करना है, जो कहां का उत्तर दे दे वो स्थानवाचक, जो कब का उत्तर दे दे वो आपका कालवाचक। ठीक है, फिर चलते हैं तीसरे पे, जो है आपका परिमाणवाचक। परिमाणवाचक जिस kriya visheshan से क्रिया के परिमाण यानी मात्रा और नापतौल का ज्ञान होता है उसे कहा जाता है परिमाणवाचक, यानी वे kriya visheshan जो कितना का उत्तर हमें बता दे। एग्जाम्पल, कुछ पढ़ लिया करो, हमने कहा कितना पढ़ लिया करें, उसने बोला कुछ पढ़ लिया करो। ठीक है, तो आया जवाब, कितने का जवाब मिला, भले ही कितना भी मिले, कुछ मिले, इतना मिले, जैसा भी मिले, लेकिन इसका जवाब मिला। अधिक खाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, हमने पूछा कितना खाना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, हानिकारक है, उसने कहा अधिक खाना, जवाब मिल गया। ठीक है, तो ये आपका परिमाणवाचक हो जाएगा, जो हमें कितने का उत्तर दे दे वो परिमाणवाचक हो जाएगा। ठीक है, फिर आता है चौथा, जो है रीतिवाचक kriya visheshan. वो kriya visheshan जो क्रिया के होने की विधि या रीति का हमें जानकारी देता है, जिससे हमें क्रिया कैसे हुई है उसके बारे में जानकारी मिले, वो आपकी रीतिवाचक kriya visheshan हो जाती है। ये kriya visheshan हमें कैसे का उत्तर दे देते हैं। जैसे हाथी तेज दौड़ता है, दौड़ने की क्रिया हो रही है, इसकी विशेषता बता रहा है कि तेज दौड़ता है, कौन सा kriya visheshan है, तो आप बताएंगे रीतिवाचक, क्योंकि यहां पर हमें कैसे का उत्तर मिल जाएगा। आपने पूछा हाथी कैसे दौड़ता है, उसने जवाब दिया हाथी तेज दौड़ता है। चोर चुपके से भाग गए, चोर कैसे भाग गए, आपने जवाब दिया चुपके से भाग गए, तो कैसे का उत्तर मिल गया, तो ये हो जाएंगे रीतिवाचक। चारों की पहचान करना बड़ा सिंपल है, जल्दी से इसको रिवाइज करते हैं। स्थानवाचक, जहां पर हमें कहां का उत्तर मिल जाए, स्थानवाचक में कहां का उत्तर हमें मिलता है। फिर हमने पढ़ा कालवाचक, जो हमें कब का उत्तर दे देता है, ठीक है, kriya visheshan की पहचान। फिर हमने पढ़ा परिमाणवाचक, जो हमें कितना का उत्तर दे दे। और फिर हमने पढ़ा रीतिवाचक, जो हमें कैसे का उत्तर दे दे। इससे आप kriya visheshan के चारों जो प्रकार है उनको इजीली पहचान सकते हैं। उम्मीद करता हूं kriya visheshan भी आपका यहां पर क्लियर हो गया होगा। अब चलेंगे अव्यय के दूसरे भेद संबोध संबंध बोधक के साथ। संबंध बोधक जिसे हम प्रीपोजिशन कहते हैं इंग्लिश में, परिभाषा को देखते हैं। ऐसे अव्यय शब्द जो किसी संज्ञा या सर्वनाम का संबंध वाक्य के अन्य पदों से जोड़ते हैं, संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। यानी कि ऐसे शब्द, ऐसे अव्यय, ऐसे अविकारी शब्द जो किसी संज्ञा और सर्वनाम का संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ, दूसरे पदों के साथ बताते हैं, उनको संबंध बोधक कहते हैं।
इसका जो प्रश्न बनता है पेपर में, कई बार आपको डायरेक्ट डेफिनेशन पूछ ली जाती है कि बताइए वे शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम का संबंध दूसरे शब्दों से बताते हैं उनको क्या कहते हैं, उन्हें संबंध बोधक कहते हैं। ठीक है, जैसे वह दिन भर काम करता है, ठीक है, हमने बोला वो दिन, हमने केवल हम इतना बोल दे वह दिन, फिर हम कर दे काम करता है, नहीं पता चल रहा है, वह दिन भर काम करता है, तो भर ने इन दोनों को जोड़ दिया और भर कभी चेंज नहीं होगा, चाहे आप इसे बहुवचन में इस्तेमाल करो, चाहे एक वचन में इस्तेमाल करो, महिलाओं के लिए इस्तेमाल करो, पुरुष वचन में इस्तेमाल करो, ये हमेशा सेम रहेगा। इसने क्या करा, इस भर ने इन दोनों को आपस में जोड़ दिया। ठीक है, मैं विद्यालय तक गया था, यहाँ पर तक ये काम कर रहा है कि मैं विद्यालय और फिर आया गया था, तो यहाँ पर आ गया कि मैं विद्यालय तक गया था। ठीक है, इसी प्रकार सुरेश और साथ, तो इन दोनों को जोड़ता है के, सुरेश के साथ, जो संज्ञा और सर्वनाम को दूसरे शब्दों के साथ जोड़ दे उसे ही कहते हैं हम प्रीपोजिशन। ठीक है, तो इसको आपको याद करना है, क्वेश्चन बन जाता है खासतौर पर इसकी डेफिनेशन से। इसी प्रकार है जैसे घर से बाहर मत आना, तो यहाँ पर घर को और बाहर मत आना के साथ कौन जोड़ रहा है, से जोड़ रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, संबंध बोधक हो जाएगा। ठीक है, फिर आते हैं समुच्चय बोधक पे। समुच्चय बोधक यानी कंजक्शन की अगर हम बात करें, इसकी डेफिनेशन को पढ़ते हैं। ऐसे शब्द जो दो शब्दों या वाक्यों को जोड़ते हैं समुच्चय बोधक कहलाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है समुच्चय बोधक और संबंध बोधक के साथ। दोनों में डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है? संबंध बोधक संज्ञा और सर्वनाम को दूसरे वाक्य, जो वाक्य के अंदर जो दूसरे शब्द हैं उनके साथ जोड़ता है। समुच्चय बोधक दो शब्दों को या दो वाक्यों को आपस में जोड़ता है। ठीक है, तो दोनों में डिफरेंस को समझना। वो केवल संज्ञा और सर्वनाम को जोड़ता है वाक्यों के साथ, ये दो शब्दों को जोड़ेगा, दो वाक्यों को आपस में जोड़ता है। ठीक है, समुच्चय बोधक। जैसे राम और श्याम दोनों भाई हैं, तो यहां पर राम और श्याम इन दोनों को आपस में किसने जोड़ा, दो शब्दों को यहां पर जोड़ दिया। ठीक है, सूरज निकला और पक्षी बोलने लगे, तो ये दो अलग-अलग वाक्य हैं, सूरज निकला पक्षी बोलने लगे, इन दोनों वाक्यों को आपस में जोड़ दिया इस और ने। वह शीघ्र चला पहुंच ना सका, इन दोनों वाक्यों को आपस में जोड़ दिया किंतु ने। ठीक है, तो इसको आपको याद करना है। सिंपल सी बात, अगर संज्ञा और सर्वनाम को वाक्य के अंदर दूसरे शब्दों से जोड़ने के बारे में पूछेगा तो संबंध बोधक दो शब्द दो वाक्यों को आपस में जोड़ने की बात करेगा समुच्चय बोधक। ठीक है, ये डेफिनेशन दोनों की पूछी जाती है। फिर आता है विस्मयादि बोधक, जिसे हम इंटरजेक्शन कहते हैं। ये काफी आसान होते हैं। ऐसे अव्यय शब्द जो विस्मय, हर्ष, प्रशंसा, संवेदना, घृणा, तिरस्कार आदि भावों को व्यक्त करते हैं। विस्मयादि बोधक से आप समझ जाएंगे जो फीलिंग्स, जो भाव होते हैं उनके बारे में जानकारी देते हैं, उनको कहा जाता है विस्मयादि बोधक। जैसे अरे, हाय, इसमें बस यही पहचान होती है, आप एक तो देखते ही पहचान जाएंगे। ये जो विस्मयादि चिन्ह होता है ये आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। जैसे आप अगर बनाएं कि वह, और यहाँ पर ये लगा दिया क्या बात है, तो ये कौन सा है, ये विस्मयादि बोधक हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, केवल इतना याद करना कि उन अव्यय शब्दों को क्या कहते हैं जो भावों को व्यक्त करते हैं, विस्मयादि बोधक कहते हैं, ठीक है। चलिए अब एक नोट है यहां पर जो आपको पढ़ना है। देखिए, हिंदी के कुछ ऐसे अव्यय होते हैं जो पद के बाद जुड़कर उसके अर्थ में विशेष बल प्रदान करते हैं। ये तो हमने अव्ययों के बारे में बात कर ली ऊपर, जो अव्यय कैसे अव्यय जो हमेशा एक जैसे रहते हैं, कभी भी लिंग कारक पुरुष कभी भी चेंज नहीं होते हैं। कुछ ऐसे अव्यय भी होते हैं जो पद के बाद में जुड़कर उस पर विशेष बल प्रदान करते हैं। जैसे सचिन क्रिकेट ही खेलेगा, ये विशेष बल प्रदान कर रहा है, ठीक है, कि सचिन क्रिकेट खेलेगा नहीं, उसने कहा सचिन क्रिकेट ही खेलेगा, तो ही यहां पर क्या है, अव्यय है, ठीक है। ये किसी भी कैटेगरी में नहीं है, लेकिन एक ऐसा विशेष आपका अव्यय है जो कि उस पर विशेष बल प्रदान करता है, और जो विशेष बल प्रदान करे उसे निपात कहते हैं। तो इसको भी आपको याद करना है कि वे अव्यय जो किसी भी पद के बाद जुड़कर उसके अर्थ में विशेष बल प्रदान करते हैं, विशेष जोर वहां पर देते हैं, उनको निपात कहते हैं। राहुल भी अच्छा खिलाड़ी है, हम बोले राहुल अच्छा खिलाड़ी है, जवाब आया नहीं राहुल भी अच्छा खिलाड़ी है, तो भी क्या कर रहा है, एक्स्ट्रा जोर यहां पर दे रहा है, तो ये आपका निपात हो जाएगा, ठीक है। मुझे तो नया बल्ला मिल गया, तो यहां पर ये तो ज्यादा जोर यहां पर दे रहा है। तुमने फोन तक नहीं किया, ये भी यहां पर ज्यादा जोर दे रहा है। इसको भी याद करना, जो एक्स्ट्रा जोर देते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, उन अवयवों को निपात बोला जाता है, ठीक है। तो ये हमने अव्यय के बारे में भी जानकारी यहां पर कवर कर ली है, ठीक है। तो हमने visheshan कवर कर लिया, visheshan की प्रकार कवर कर लिए, हमने अव्यय को बारे में बात करी, अव्यय के अंदर हमने kriya visheshan की बात करी, हमने समुच्चय बोधक की बात करी, संबंध बोधक की बात करी, विस्मयादि बोधक की बात करी, और अब हम निपात को भी कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे लिंग के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम लिंग के बारे में यानी जेंडर के बारे में बात करेंगे। यहां पर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट शब्द हैं जो हमेशा एक जैसे रहते हैं, उनके बारे में भी हम जानेंगे, ठीक है। चलिए, लिंग क्या होता है? संज्ञा के जिस रूप से व्यक्ति या वस्तु की पुरुष या स्त्री जाति का बोध होता है उसे हिंदी में, हिंदी व्याकरण में लिंग कहते हैं, ठीक है। लिंग शब्द का शाब्दिक अर्थ ही चिन्ह होता है, इसे भी आपको याद करना है, ठीक है।
अब हिंदी में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? तो दो ही होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, ठीक है। कुछ ऐसे शब्द भी होते हैं हिंदी के अंदर जो हमेशा पुल्लिंग या स्त्रीलिंग में ही इस्तेमाल होते हैं, जिनके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट अपवाद भी होंगे, उनके बारे में भी हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। बस आपको इनको याद करते हुए चलना है, क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर में बन जाता है कि बताइए इनमें से कौन है जो हमेशा पुल्लिंग रहेगा, बताइए इनमें से कौन है जो हमेशा स्त्रीलिंग रहेगा। पहचानने के लिए भी आता है। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग पहचानने के लिए आप तीन तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। या तो आप उसके साथ किसी संज्ञा का इस्तेमाल करके देखें, किसी visheshan का इस्तेमाल करके देखें, या फिर आप उसको किसी वाक्य में प्रयुक्त करके देखें। 90% आप उसका आंसर वहां पर आप उसको अचीव कर जाते हैं, उसको टिक कर जाते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे होते हैं जो उस तरीके से नहीं आते हैं, उनको आपको याद करना होगा, जो हमेशा पुल्लिंग रहते हैं, ठीक है। और कुछ ऐसे होंगे जो हमेशा स्त्रीलिंग में रहते हैं, और कुछ ऐसे होंगे जो दोनों में हमेशा समान रहते हैं, उनको हम यहाँ पर देखेंगे। जो बाकी के हैं उनको आप इस तरीके से आप उनकी पहचान कर सकते हैं। उनके साथ visheshan लगा के देखिए, जैसे आपको दे दिया लड़का, इसका बताइए लिंग स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, तो आप लगाइए अच्छा लड़का या अच्छी लड़का, तो अच्छा लड़का आएगा। इस तरीके से आप उनको लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए हम बात करेंगे अब उनके बारे में जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उनको तो आप पहचान सकते हो एडजेक्टिव लगाकर, संज्ञा लगाकर, या फिर उनको सेंटेंस में इस्तेमाल करके। हमेशा पुल्लिंग रहने वाले शब्द, कौन-कौन से शब्द हैं जो हमेशा पुल्लिंग रहते हैं? धातुओं के नाम, जितने भी आपके धातु हैं जैसे सोना, तांबा, पीतल, ये सब क्या हैं? ये हमेशा पुल्लिंग होते हैं, केवल चांदी को छोड़कर। चांदी क्या है? चांदी अपवाद है। इसी प्रकार अनाजों के नाम, जितने भी महत्वपूर्ण अनाज हैं, चावल, गेहूं, चना, ये सब आपके क्या हैं? हमेशा पुल्लिंग होते हैं, केवल अरहर और मूंग को यहाँ पर छोड़कर, ठीक है। दिनों की बात करें तो सभी दिन जो होते हैं आपके, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, ये सब आपके क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं हमेशा, ठीक है। महीनों की बात करें, महीनों के नामों की, तो मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई, ये सब आपके पुल्लिंग होते हैं, केवल इन तीन महीनों को छोड़कर। जनवरी, फरवरी और मई, ये स्त्रीलिंग होते हैं, बाकी चारे महीने आपके क्या होते हैं? पुल्लिंग होते हैं, ठीक है। ग्रहों के नाम की बात करें तो सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, बृहस्पति, ये सब के सब पुल्लिंग हैं। सारे ग्रहों के नाम पुल्लिंग में आते हैं, केवल पृथ्वी जो है ये स्त्रीलिंग माना जाता है, ठीक है, इसको भी याद करेंगे। पेड़ों के नामों की बात करें, आम, पीपल, बरगद, अमरूद, ये सारे के सारे पुल्लिंग हैं, केवल लीची, नाशपाती और इमली ये आपके स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक है। तो इनको आप यहाँ पर देख सकते हैं। अपवाद भी हैं और साथ में जो होते हैं नॉर्मल चीज़ें, उनके बारे में भी हमने यहाँ पर जानकारी देखी।
अब देखेंगे हमेशा स्त्रीलिंग वाले शब्द। किसी भी भाषा का नाम वो हमेशा स्त्रीलिंग होगा, चाहे आप हिंदी बोले, अंग्रेजी बोले, संस्कृत बोले, उड़िया बोले, पंजाबी बोले, बंगाली बोले, किसी भी भाषा का नाम हमेशा स्त्रीलिंग होता है। भावों के नाम, चाहे दया, खुशी, सच्चाई, चिंता, करुणा, सारे जो हैं आपका क्रोध, ये सब क्या हैं, आपके स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक है। लिपियों के नाम देवनागरी, रोमन, गुरुमुखी, ये सब आपके क्या होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं। नदियों के नाम, सभी नदियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं। जो अन्य महत्वपूर्ण होते हैं जैसे जीभ, छत, रोटी, पीठ, आंख, छाती, चील, छिपकली, ये सब आपके स्त्रीलिंग होते हैं। ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो लगातार पेपर में पूछे जाते रहते हैं, इसीलिए इनको यहाँ पर लिखा गया है, तो इनको आपको याद कर लेना है, ठीक है। कुछ और इंपॉर्टेंट बातें जो आपको स्त्रीलिंग के साथ यहाँ पर याद करनी है, क्योंकि इसके अपवाद काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। देखिए, ज़्यादातर ऐसे शब्द जो ई की मात्रा पे ख़त्म होते हैं, जैसे पंजाबी, खुशी, सच्चाई, ऐसे शब्द ज़्यादातर आपके स्त्रीलिंग होते हैं, चाहे चाहे वो ई की मात्रा पे ख़त्म हो, चाहे वो ई छोटी ई हो, चाहे बड़ी ई हो, ठीक है। लेकिन दो तीन अपवाद जो आपको याद करने हैं, जो ई की मात्रा पे ख़त्म तो होते हैं लेकिन वो पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग नहीं है। जैसे आपको याद करना है कपि, कपि ई की मात्रा पे ख़त्म हो रहा है लेकिन ये पुल्लिंग है। इसी प्रकार रवि, इसी प्रकार आपको याद करना है दही, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, दही बहुत बार पेपर में आती है, ठीक है। ज़्यादा अपवाद नहीं है, सात आठ अपवाद हैं जो ई की मात्रा पे ख़त्म होते हैं, स्त्रीलिंग नहीं है, पुल्लिंग है। कपि, रवि, कवि, हाथी, दही, पानी, इनको आपको याद करना है, बहुत इंपॉर्टेंट ये होते हैं और बहुत बार पेपर में पूछा जाता है, खासतौर पर हाथी, दही और पानी, ठीक है। ये ई की मात्रा पे ख़त्म होते हैं लेकिन ये सब क्या हैं, ये पुल्लिंग हैं, इनको आपको याद करना है, ठीक है। अब हम बात करेंगे वचन के बारे में। हमने लिंग के बारे में बात कर ली है, अब हम वचन के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। वचन क्या होता है? देखिए, वचन वे शब्द होते हैं जिसके रूप से हमें एक अथवा अनेक का बोध होता है, उनको वचन कहते हैं। वचन शब्द का जो अभिप्राय होता है, जो अर्थ होता है, वो संख्या से होता है, ठीक है। वचन माने संख्या। तो वे शब्द जो हमें किसी वस्तु या व्यक्ति के एक अथवा अनेक होने का बोध कराते हैं, उनको वचन कहते हैं, ठीक है। हिंदी में वचन की संख्या कितनी है? तो हिंदी में वचनों की संख्या होती है दो। कौन-कौन से होते हैं आप सभी जानते हैं, यहां से ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते। जो इसके अपवाद हैं कि कुछ ऐसे शब्द जो हमेशा एक वचन में होते हैं, कुछ ऐसे शब्द जो हमेशा बहुवचन में होते हैं, वो आपसे पूछे जाते हैं कि इनमें से बताइए एक वचन कौन सा है, इनमें से बताइए बहुवचन कौन सा है। तो उन शब्दों को हम देखेंगे, ऐसे शब्द जो बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं। पहले डेफिनेशन को देखते हैं।
हिंदी में वचन दो ही होते हैं, एक होता है एक वचन, एक होता है बहुवचन। शब्द के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के एक होने का ज्ञान हो वो एक वचन, जिससे हमें एक या अधिक होने का ज्ञान हो वो बहुवचन। बहुत ही सिंपल डेफिनेशन है, ठीक है। जो आपको याद करना है वो आपको ये शब्द याद करने हैं। कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो हमेशा एक वचन में इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, जैसे माल, जनता, सामान, सामग्री, सोना, समूह, जाति, दल, दूध, वर्षा, आग, पानी, आकाश। ये सभी के सभी जितने भी आपके शब्द हैं ये हमेशा एक वचन में होते हैं। एग्जाम में आपसे ऐसे क्वेश्चन आता है, सीधा पूछेगा बताइए वर्षा कैसा शब्द है। आपको ऑप्शन देगा एक वचन बहुवचन दोनों है, केवल एक वचन है, बहुवचन है, या सिर्फ आपका बहुवचन और एक वचन दोनों बन सकता है। तो आपको बताना है कि ये केवल एक वचन है, सदैव एक वचन में ये रहता है, ठीक है। तो इन शब्दों को आपको याद करना है, ठीक है। ज्यादा शब्द हैं लेकिन ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं, ठीक है। इसी प्रकार कुछ ऐसे शब्द हैं जो हमेशा बहुवचन में रहते हैं, जैसे प्राण बहुत बार पूछा जाता है, दर्शन, आंसू, होश, बाल, हस्ताक्षर पिछले साल उत्तराखंड में ही पूछा गया था कि किस प्रकार का शब्द है। तो ये सब ऐसे शब्द हैं जो सबसे ज्यादा बार रिपीट हुए हैं, ठीक है। रोम, प्रजा, होंठ, लोग, समाचार, ये भी बहुत बार आता है। तो हमेशा बहुवचन वाले शब्द आपको याद करने हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट शब्द हैं, अगर आप इनको याद कर लेते हैं तो आप मान के चलिए आपको ऑप्शन में ये इनमें से कोई ना कोई ज़रूर दिख जाएगा जिससे आप तुरंत पहचान कर पाएंगे कि अगर सदैव एक वचन वाला पूछा है तो आपको ऑप्शन में इनमें से कुछ दिख जाएगा, तो आप याद कर जाएंगे कि ये तो बहुवचन वाले हैं, ये नहीं होगा, फिर आप सही आंसर पर पहुंच जाएंगे। तो इनको आपको याद करना है, ये हर एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये थे हमने जो वचन देखे, सदैव एक वचन रहने वाले और हमेशा बहुवचन रहने वाले, ठीक है। कुछ बातें एक वचन और बहुवचन को लेकर के जो आपको याद करनी है, जैसे कि सबसे पहली चीज जो आपको यहां से याद करनी है, जो आदर देने के लिए जिन शब्दों का हम इस्तेमाल करते हैं वो हमेशा बहुवचन में होते हैं। इस चीज को हमेशा याद करना कि आदर देने के लिए आप हमेशा बहुवचन का इस्तेमाल करते हैं, ये क्वेश्चन पेपर में बन जाता है। इसके अलावा जो द्रव्यवाचक संज्ञाएं होती हैं, ठीक है, जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होती हैं, द्रव्यवाचक संज्ञाएं, वो हमेशा एक वचन में होती हैं। तो अगर आपको पूछ लिया जाए बताइए ये कौन सा वचन है, एक वचन है या बहुवचन है, आप देखिए अगर वो द्रव्यवाचक संज्ञा है वो हमेशा एक वचन में होगा, ठीक है। इसके अलावा भाववाचक और गुणवाचक ये भी अगर संज्ञा है तो वो हमेशा एक वचन में होगा, इससे भी आप पहचान सकते हैं, ठीक है। बाकी ये कुछ इंपॉर्टेंट शब्द थे वो मैंने आपको बता दिए, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे vakya parichay के बारे में। vakya parichay से आपसे क्वेश्चन बनते हैं बहुत सारे कि बताइए, इस आपको एक वाक्य दे दिया जाता है, पूछा जाता है बताइए इसमें उद्देश्य क्या है, बताइए इसमें विधेय क्या है, बताइए ये सरल वाक्य है, मिश्र वाक्य है, संयुक्त वाक्य है। इस तरीके के क्वेश्चन। वाक्य के कितने भेद होते हैं अर्थ के आधार पे, रचना के आधार पर, तो vakya parichay को लेकर ढेर सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो अब हम उनको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे, ठीक है। सबसे पहले वाक्य की परिभाषा को हम यहाँ पर देख लेते हैं। वाक्य की परिभाषा कहती है, सार्थक शब्दों का व्यवस्थित समूह जो मनुष्य के विचारों को पूर्णतः प्रकट कर सके और अर्थ सुस्पष्ट कर सके वाक्य कहलाता है। यानी कि ऐसे शब्दों का समूह जो पूर्णतः स्पष्ट कर सके कि उसका अर्थ क्या है, वो कहलाता है वाक्य, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें, एक सेंटेंस आता है कि सत्य की विजय होती है, तो ये एक अपने आप में पूरा वाक्य है। आप इसको, इससे आपका अर्थ जो है वो पूरी तरीके से स्पष्ट हो जाएगा। और अगर मैं कहूं विजय होती है, ये भी एक वाक्य जैसा ही है, यहाँ पर भी शब्दों का समूह है, लेकिन ये वाक्य नहीं है, ये वाक्यांश है। इससे केवल इतने से कि विजय होती है, इससे आपका जो इसका अर्थ है वो प्रकट यहाँ पर नहीं हो रहा है। तो ये डिफरेंस आपको याद करना है वाक्य और शब्दों के समूह में, ठीक है। चलिए, वाक्य क्या होता है? सार्थक शब्दों का समूह होता है, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे वाक्य के अंगों के बारे में। दो अंग होते हैं वाक्य के, एक होता है सब्जेक्ट जिसे हम उद्देश्य कहते हैं और एक होता है विधेय जिसे हम प्रेडिकेट कहते हैं, ठीक है। ये पेपर में आपसे पूछे जाते हैं, आपको वाक्य दे देता है और कहता है बताइए सब्जेक्ट क्या है और इसका विधेय क्या है। चलिए इनको देखते हैं। वाक्य के अंग होते हैं दो, पहला है सब्जेक्ट, जिसके बारे में कुछ बताया जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं। अगर आप पिछले साल का पेपर उठाएँगे, वहां पर एक क्वेश्चन आया था, आपको एक सेंटेंस दिया था और पूछा था इसमें से उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो किसी भी वाक्य में जिसके बारे में कुछ बताया हुआ होता है उसे हम उद्देश्य कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, सेंटेंस है अनुराग बोलता है, अनुराग खेलता है, तो यहां पर अनुराग के बारे में बताया गया है कि वो खेल रहा है। इसी प्रकार सचिन दौड़ता है, यहां पर सचिन के बारे में बताया गया है कि वो दौड़ रहा है। और इसी प्रकार मेहनत करने वाला व्यक्ति सफल होता है, तो यहाँ पर किसी मेहनत करने वाले व्यक्ति के बारे में बताया गया है कि वो सफल होता है। तो यहाँ पर ये सारे आपके क्या हैं, उद्देश्य में होंगे, जो मैंने यहाँ पर इनको सर्कल में किया है, ठीक है। तो इसको आपको याद करना है, जिसके बारे में बताया जाए, यहाँ पर मेहनत करने वाले व्यक्ति के बारे में बताया गया है, यहाँ पे सचिन के बारे में, यहाँ पे अनुराग के बारे में। तो ये यहाँ पर क्या है, आपके सब्जेक्ट हैं। विधेय क्या होता है, वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है उसे विधेय कहते हैं। जैसे अनुराग खेलता है, तो हम अनुराग के बारे में बता रहे हैं, ये तो सब्जेक्ट हो गया। खेल रहा है, ये हमने इसके बारे में बताया है, तो सब्जेक्ट के बारे में, उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है वो सारा का सारा आपका विधेय होता है। जैसे यहाँ पर खेलता है, ये विधेय है, दौड़ता है, सफल होता है। सब्जेक्ट के बारे में जो कुछ बताया जाता है वो सब आपका क्या होता है, विधेय होता है। इसे आपको याद करना है, क्वेश्चन पेपर में बन जाता है। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल यहां पर देखिए, भागता हुआ चोर पकड़ा गया। यहां पर आपको अगर पूछा जाए उद्देश्य क्या है और विधेय क्या है, यहां पर हम किसके बारे में बता रहे हैं, हम चोर के बारे में बता रहे हैं कि वो पकड़ा गया, तो चोर यहां पर उद्देश्य है और पकड़ा गया यहां पर विधेय है। ठीक है, इसी प्रकार प्रेमचंद की कहानियां बड़ी रुचि से पढ़ी जाती हैं। यहां पर उद्देश्य क्या है, हम किसके बारे में बता रहे हैं, हम प्रेमचंद की कहानियों के बारे में बता रहे हैं, तो कहानियां यहां पर उद्देश्य हो गई और पढ़ी जाती हैं। इनके बारे में जो बताया गया हो, सब्जेक्ट के बारे में जो बताया गया हो, उद्देश्य के बारे में जो बताया गया हो, वो आपका क्या होता है, विधेय होता है। तो यहां पर पढ़ी जाती हैं, ये क्या हो गया, आपका विधेय हो गया। तो आप आसानी से इनको पहचान सकते हैं। जिसके बारे में बताया जाए वो उद्देश्य और उसके बारे में जो कुछ बताया जाए वो सब आपका विधेय। ठीक है, ये पहचानने के लिए आता है, आपको याद करना है। ठीक है, चलिए अब आते हैं वाक्य के तत्व के ऊपर। देखिए क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हो सकता है एक एमसीक्यू यहां पर बना दिया जाए कि बताइए हिंदी भाषा में सार्थक वाक्य निर्माण के लिए कितने तत्वों को आवश्यक माना गया है। बस आपको इतना याद करना है, कितने तत्वों को इंपॉर्टेंट माना गया है कि यानी कि अगर कोई वाक्य है, सार्थक वाक्य, उसको बनाने के लिए उसमें कम से कम ये छह तत्व होने चाहिए। कौन-कौन से ये छह तत्व हैं? जैसे पहला है सार्थकता, दूसरा है योग्यता, तीसरा आकांक्षा, चौथा निकटता, पांचवा पदक्रम और छठवां अन्वय। ठीक है, तो ये छह तत्व उसमें होने चाहिए। ये क्वेश्चन पेपर में बन सकता है। आपको या तो संख्या पूछ लेगा कितने तत्वों को इंपॉर्टेंट माना गया है, या फिर आपसे पूछ लेगा बताइए इनमें से किस तत्व को महत्वपूर्ण या महत्वपूर्ण नहीं माना गया है। इसको आपको याद करना है। सार्थकता का अर्थ क्या होता है? देखिए, जब हम किसी वाक्य का निर्माण करते हैं तो उसमें हमें ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जो निरर्थक शब्द होते हैं। जैसे हम कहते हैं कि खाना वाना खा लीजिए, तो यहाँ पर जो वाना हमने बोला खाना के साथ, ये क्या है, एक निरर्थक शब्द है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है वहाँ पर। तो उसमें सार्थकता होनी चाहिए। जिन शब्दों का हम चयन करें वाक्य के निर्माण में, उनमें सार्थकता होनी चाहिए, उनका अपना अर्थ होना चाहिए।
दूसरा है योग्यता। योग्यता यानी कि वाक्य में इतनी योग्यता होनी चाहिए कि वो अपने अर्थ को पूरी तरीके से स्पष्ट कर सके। यानी कि जैसे अगर हम बात करते हैं, हमने एक वाक्य बना दिया कि मोहन ने दूध खाया, तो यहाँ पर वाक्य तो बन गया लेकिन ये स्पष्ट नहीं कर पा रहा है क्योंकि जो दूध है वो खाया नहीं जाता, दूध को हमेशा पिया जाता है। तो यहाँ पर उसकी योग्यता ऐसी होनी चाहिए कि जिस शब्द के लिए या जो प्रसंग वहाँ पर चल रहा है उसको वो अर्थ उसका स्पष्ट कर सके। हमने दूध खाने की बात करी तो वो उसकी योग्यता के अनुसार वहां पर वो शब्द नहीं है, ठीक है। शब्द तो है, अर्थ है उसका, लेकिन उस प्रसंग में वो फिट नहीं बैठ रहा है, वो वहां पर फिट होने के योग्य होना चाहिए। तीसरा आता है आकांक्षा। आकांक्षा यानी कि इच्छा, यहां पर शब्द इसका शाब्दिक अर्थ होता है। जो ये आकांक्षा है इसका शाब्दिक अर्थ होता है इच्छा। किसी भी वाक्य को अपने आप में पूरा होना चाहिए, ठीक है, कि ऐसा ना हो कि आपने कोई वाक्य बना दिया और उसको पढ़ने के बाद जो उसे पढ़ रहा है उसके मन में इच्छा हो कि ये पूरा वाक्य क्या होगा। जैसे अगर हम एक क्वेश्चन बना दें, रमेश खेल रहा है, इसमें से हम अगर हम रमेश हटा दें तो केवल हम बोलते हैं खेल रहा है, तो इच्छा नहीं होनी चाहिए, वाक्य पूरा होना चाहिए कि हम सोचें कि कौन खेल रहा है। नहीं, हमने पूरा वाक्य होना चाहिए कि रमेश खेल रहा है, ठीक है। तो इच्छाएं उसके जो अर्थ उसका होना चाहिए वो पूर्णतः स्पष्ट होना चाहिए, ठीक है, कुछ भी उसमें रहना नहीं चाहिए जो बाकी हो, ठीक है। तो ये आपको याद करना है, अपूर्ण नहीं होना चाहिए। चौथा होता है निकटता, यानी कि जब हम वाक्यों को लिखते हैं तो उन्हें इतनी दूर दूर भी ना लिखा जाए कि उनको पढ़ने में ही दिक्कत आ जाए, उनको पढ़ने में ही आप उनके अर्थ को ना समझ पाएं, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम बात करते हैं पदक्रम क्या होता है, पदक्रम होता है कि जैसा एक प्रॉपर हिंदी में वाक्य बनाने के लिए एक पदक्रम माना जाता है कि पहले कर्ता होगा, फिर आपका कर्म होगा, फिर आपकी क्रिया होगी। यही तो पदक्रम होता है, एक प्रॉपर वे आप जिसको जिस तरीके से अरेंज करते हैं वाक्य को। जैसे हम कह दें कि रानी आम खाती है, ये एक प्रॉपर वाक्य है, लेकिन अगर मैं कह दूं कि रानी खाती है आम, तो ये वाक्य तो सही है, शब्द भी सही हैं, लेकिन जो इनका क्रम है वो हमने उलट दिया, जिससे वाक्य को समझने में थोड़ी सी समस्या होती है। तो इनका पदक्रम होना चाहिए। और अंत में आता है अनव्य, यानी कि मेल। किसी भी वाक्य को सार्थक बनाने के लिए उसमें क्या होना चाहिए, मेल होना चाहिए, अनव्य होना चाहिए। अनव्य का अर्थ ही होता है संगति या मेल, यानी कि उसमें जो भी आप लिंग, वचन या काल, कारक इस्तेमाल कर रहे हैं वो सारे एक दूसरे से मेल होने चाहिए। जैसे अगर हम कह दें कि रमेश खेलती है तो ये गलत हो जाएगा, यहाँ पर आपका क्या आना चाहिए, रमेश खेलता है। तो ये छह तत्व जो इंपॉर्टेंट हैं वाक्य के निर्माण में, ठीक है। इनकी डेफिनेशन ये इतना डिटेल में नहीं आता है, केवल मैंने आपको याद करने के लिए इनकी थोड़ी बहुत इससे रिलेटेड बातें बताई कि इसका क्या अर्थ यहाँ पर होता है।
दो क्वेश्चन केवल यहां से बन सकते हैं। पहला, कितने तत्वों को आवश्यक माना गया है, आप बताएंगे छह, और दूसरा कौन-कौन से, आप इनको बता सकते हैं। ठीक है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है। अब हम चलेंगे वाक्य के भेदों के बारे में। देखिए, वाक्य के भेद दो तरीके से हम करते हैं, एक करते हैं अर्थ के आधार पर और एक करते हैं हम रचना के आधार पर या बनावट के आधार पर। ठीक है, तो पहले हम अर्थ के आधार पर बात करेंगे, जो कि आठ भेद होते हैं। आपको क्वेश्चन बनेगा वाक्य के कितने भेद होते हैं। ठीक है, रचना के आधार पर तो आप बताएंगे तीन भेद होते हैं, संयुक्त, सरल और मिश्रित। इसी प्रकार अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं, तब आप बताएंगे अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं। कौन-कौन से होते हैं, चलिए उनको देखते हैं। पहला आता है विधानवाचक। विधानवाचक वाक्य क्या होते हैं? जिनमें क्रिया के करने या होने की हमें सूचना मिलती है, उसकी जानकारी मिलती है, वो विधानवाचक वाक्य कहलाते हैं। आपको सीधा एक वाक्य दे देगा और कहेगा बताइए ये कौन सा वाक्य है, विधानवाचक है, प्रश्नवाचक है, विस्मयादि बोधक वाक्य है, कौन सा वाक्य है। ठीक है, तो आपको देखना होगा, पहचानना होगा, पूछे जाते हैं निषेधवाचक है कौन सा है। ठीक है, तो देखिए जिस वाक्य से हमें क्रिया के करने या होने की सूचना मिलती है उसे विधानवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे मोहन पढ़ रहा है, हमें यहाँ पर जानकारी मिल रही है कि क्रिया हो रही है। कैसी क्रिया हो रही है? पढ़ने की क्रिया हो रही है। हम खा चुके हैं, क्रिया हुई थी, हमें जानकारी मिल गई। उसने चाय पी, तो इसकी भी हमें जानकारी मिल गई। तो विधानवाचक जो हमें बताएं कि क्रिया हो गई, हो रही है या की जा रही है। ठीक है, एक तो आपको ये याद करना है। दूसरा जो इसका भेद है वो है निषेधवाचक। कार्य ना होने का भाव जहां पे प्रकट होता है, जिस वाक्य से कार्य के ना होने का भाव यानी कि वो नेगेटिव वाक्य होगा। जैसे सुरेखा पत्र नहीं लिख सकती, मैं स्कूल नहीं गया, हमने खाना नहीं खाया। तो ऐसे वाक्य जो नेगेटिव वाक्य हो, जहां पर नहीं आ जाए, आप उनको बताएंगे निषेधवाचक वाक्य। ऐसे वाक्य जहां पर कार्य के ना होने का भाव प्रकट हो, जैसे यहां पर हो रहा है कि काम नहीं हुआ है। ठीक है, तीसरा है हमारा आज्ञावाचक। ऐसे वाक्य जिसमें आज्ञा, आदेश, आग्रह, मनाही, प्रार्थना, उपदेश, इनके बारे में हमें जानकारी मिले कि वहां पर कोई आज्ञा देने वाली बात हो रही है, कोई आदेश की बात हो रही है, कोई प्रार्थना की जा रही है, कोई उपदेश दिया जा रहा है, वो सब किसमें आते हैं? आज्ञावाचक वाक्य में आते हैं। जैसे बड़ों का सम्मान करो, तो ये क्या है? एक तरीके से उपदेश हो गया। ठीक है, बाजार जाकर फल ले आओ, ये एक तरीके से आज्ञा या आदेश हो गई। तो ऐसे वाक्य जहां पर आपको ये सारी चीजों का बोध हो उन्हें कहते हैं आज्ञावाचक। ठीक है, इसको याद करेंगे।
नेक्स्ट है प्रश्नवाचक। सबसे आसान है पहचानना, हमेशा लास्ट में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा होगा। किसी प्रकार का प्रश्न पूछने का ज्ञान जहां पर हो जाए वो आपके प्रश्नवाचक में आ जाते हैं। तुम क्या कर रहे हो, प्रश्नवाचक चिन्ह। कल तुम कहाँ थे, जहां पर भी प्रश्न पूछने का भाव आ जाए वो वाक्य कौन सा वाक्य होता है, प्रश्नवाचक वाक्य होता है। पांचवा है हमारा इच्छावाचक वाक्य। जिन वाक्यों में इच्छा, आशीर्वाद या शुभकामनाएं हों, एक तरीके से आशीर्वाद भी क्या है, एक तरीके से जो दे रहा है उनकी इच्छा है ना। जैसे कोई देता है कि आप सौ साल जिए, तो ये उनकी इच्छा है जो आशीर्वाद के रूप में आपको दिया जा रहा है। इसी प्रकार शुभकामनाएं कि आपका समय शुभ हो, तो ये भी क्या है, उनकी इच्छाएं हैं। तो केवल आपको सिर्फ इच्छा याद करनी है, जहां पर इच्छा शुभकामनाएं प्रकट की जा रही हों वो आपके इच्छावाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे तुम अपने कार्य में सफल रहो, इच्छा की जा रही है। सबका कल्याण हो, यहाँ पर भी क्या है, आशीर्वाद दिया जा रहा है, यानी कि इनडायरेक्टली इच्छा की जा रही है। तो जहां पर इच्छा का भाव आ जाए वो इच्छावाचक में चला जाएगा, ठीक है। इसके बाद आता है संदेहवाचक। जैसे नाम है, जिस वाक्य में काम होने में संदेह या संभावना व्यक्त की जाए उसे कहते हैं संदेहवाचक। जैसे हो सकता है वर्षा हो जाए, इसे वर्षा करना, हो सकता है वर्षा हो जाए, शायद कल छुट्टी हो, तो जहां पर संभावना या संदेह व्यक्त किया जाए वो आपका संदेहवाचक होता है। इसके बाद आता है सातवां विस्मयवाचक, यानी कि जहां पर आपके आश्चर्य, घृणा, क्रोध, शोक इनका भाव आ जाए वो आपके विस्मयादिवाचक शब्द वाक्य हो जाते हैं। जैसे वह क्या बात है, तो यहां पर ये क्या आ गया, आश्चर्य का आ गया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका विस्मयवाचक वाक्य हो जाएगा, ठीक है। जो हमने ये ऊपर सात वाक्यों के बारे में पढ़ा, इन सात वाक्यों को आप इजीली पहचान जाएंगे, इनके नाम से पहचान जाएंगे, ठीक है। विधानवाचक जहां पर क्रिया हो रही हो, निषेधवाचक जहां पर क्रिया नहीं हो रही हो, आज्ञावाचक जहां पे आज्ञा, उपदेश, आदेश दिया जा रहा हो, प्रश्नवाचक जहां पे प्रश्न किया जा रहा हो, इच्छावाचक जहां पे इच्छा की जा रही हो, संदेह जहां पे संदेह व्यक्त किया जा रहा हो, विस्मयवाचक जहां पे विस्मय यानी कि आश्चर्य, घृणा, क्रोध इनके बारे में बताया गया हो। सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है आठवां वाला संकेतवाचक। इसको आपको याद करना है क्योंकि इसका नाम और इसका जो अर्थ है वो थोड़ा सा अलग है। बाकियों में तो नाम से आप पहचान जाओगे, इसमें क्या होता है देखिए, संकेतवाचक में जिन वाक्यों में शर्त का बोध होता है यानी एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर करता है, उन्हें संकेतवाचक कहते हैं, ठीक है। यानी पहले संकेत दिया जाता है कि अगर ये हो गया तो ऐसा होगा। तो ऐसे वाक्य जहां पर कोई शर्त रखी जाती है, देखिए अंदर क्या है इंपॉर्टेंट, शर्त, नाम क्या है संकेतवाचक, ठीक है। तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है, नाम से थोड़ा मिलता नहीं है। जैसे हम बात करते हैं अगर वर्षा होगी तो फसल भी अच्छी होगी। ये किस प्रकार का वाक्य है? ये इच्छावाचक में मत करना इसको, ठीक है, ये संकेतवाचक में आ जाएगा क्योंकि कंडीशन यहां पे रखी गई है। जहां पर भी कंडीशन आ जाएगी वो हमेशा संकेतवाचक होगा। इच्छावाचक में तो तब आता है, हम कहते हैं कि उम्मीद है इस साल फसल अच्छी होगी, आशा है फसल अच्छी होगी, ठीक है, ये सब कुछ। लेकिन यहां पर क्या है, यहां पर कंडीशन रख दी गई है कि अगर वर्षा होगी तो फसल अच्छी होगी, यदि तुम मेहनत करोगी तो मुझे अच्छा लगेगा। तो ये सब क्या है, यहां पर ये कंडीशन रखी गई है कि अगर तुम ये करोगी तो ये होगा, ठीक है, अगर ऐसा होगा तो ऐसा होगा। ऐसे वाक्य जहां पर कंडीशन रख दी जाती है वो हमेशा संकेतवाचक होते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट यही है, सबसे ज्यादा बार आपका यही पूछा जाता है। प्रश्नवाचक, विस्मयवाचक, ये सारे नाम से ही आप पहचान जाते हैं, सबसे आसान है, ठीक है। तो ये वाक्य के हमने आठ भेद पढ़े जो होते हैं अर्थ के आधार पर। अब हम पढ़ेंगे वाक्य के भेद जो होते हैं रचना या बनावट के आधार पर, ठीक है। क्वेश्चन बने वाक्य के कितने भेद होते हैं बनावट के आधार पर, रचना के आधार पर, आप बताएंगे तीन। कौन कौन से होते हैं उनको देखिए, यहां से भी क्वेश्चन बनता है। पिछले साल का पेपर देख लीजिए, हस्ताक्षर वाला भी पूछा गया। इसी प्रकार आपसे ये संकेतवाचक ये भी पूछे जाते हैं। सरल वाक्य कौन सा है, मिश्र वाक्य कौन सा है, संयुक्त वाक्य कौन सा है, ये भी पेपर में पूछा गया है, ठीक है। विशेष ये बताइए, उद्देश्य बताइए, ये सब क्वेश्चन आपके बिल्कुल जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है और एग्जाम ओरिएंटेड है, उन्हीं को हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं, ठीक है। देखिए सरल वाक्य की हम बात करते हैं। सबसे पहले हमने बात कर ली वाक्य के भेद। तीन होते हैं रचना के आधार पर। पहला होता है सरल वाक्य, दूसरा होता है संयुक्त वाक्य और तीसरा होता है मिश्र वाक्य। पहचानते कैसे हैं, क्या इनकी पहचान है, उनको भी देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले सरल वाक्य की बात करते हैं। जिन वाक्यों में केवल एक ही उद्देश्य होता है और एक ही विधेय होता है उन्हें सरल वाक्य या साधारण वाक्य कहते हैं। उद्देश्य और विधेय हमने ऊपर पढ़ा, किसी भी वाक्य में जिसके बारे में बात की गई हो वो आपका उद्देश्य, और उद्देश्य के बारे में जो कुछ बताया गया हो वो आपका विधेय। तो ऐसे वाक्य जहां पर एक उद्देश्य हो और एक विधेय हो, एक उद्देश्य हो एक विधेय हो, एक उद्देश्य एक विधेय, उनको कहते हैं सरल वाक्य, ठीक है। इसको आपको याद करना है। दूसरा आता है संयुक्त वाक्य। जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल वाक्यों को जोड़ दिया गया हो योजकों के माध्यम से, जैसे और, अथवा, तथा, इसलिए, इन सब शब्दों के माध्यम से, ठीक है। यानी कि सिंपल आपने इतना याद करना है, जहां पर दो सरल वाक्यों को आपस में जोड़ दिया जाता है वो आपके संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। जैसे वह सुबह गया शाम को लौट आया, इन दोनों वाक्यों को और के माध्यम से जोड़ दिया गया। प्रिय बोलो असत्य नहीं, इन दोनों वाक्यों को पर के माध्यम से जोड़ दिया गया। रमेश ने प्रयास तो बहुत किया सफलता नहीं मिली, इन दोनों को किंतु के माध्यम से जोड़ दिया गया। तो ये आपके संयुक्त वाक्य होते हैं। संयुक्त और मिश्र वाक्य में क्या अंतर है उसे भी हम यहाँ पर देखेंगे। पहले मिश्र वाक्य को पढ़ते हैं। जिन वाक्यों में एक प्रधान वाक्य हो और अन्य आश्रित वाक्य हो, मिश्रित वाक्य कहलाते हैं। संयुक्त वाक्य में क्या था? संयुक्त वाक्य में दो सरल वाक्य थे, यानी कि दोनों के दोनों प्रधान वाक्य थे, दोनों के दोनों में से कोई भी आश्रित वाक्य नहीं है। जैसे अगर आप यहां पर देखें, वह सुबह गया शाम को लौट आया। अगर आप सिर्फ इतना बोल दीजिए वह सुबह गया, वाक्य खत्म, आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि क्या हुआ, इतना वाक्य भी काफी है। शाम को लौट आया, ये भी वाक्य अपने आप में पूरा है, ठीक है। प्रिय बोलो असत्य नहीं, अगर आप इनको अलग-अलग भी बोलते हैं, प्रिय बोलो, ये भी अपने आप में पूरा वाक्य है, यानी कि सदैव आपको प्रिय बोलना चाहिए। असत्य नहीं बोलो, ये भी अपने आप में पूरा वाक्य है। तो संयुक्त वाक्य ऐसे वाक्य होते हैं जो एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करते हैं। अगर आप आधा वाक्य भी बोलेंगे तो भी अर्थ वहां पर प्रकट हो जाता है, स्पष्ट हो जाता है। मिश्रित वाक्य की बात करें तो इनमें एक प्रधान वाक्य होता है और एक आश्रित वाक्य होता है। इसमें दोनों वाक्य, इसमें भी दो वाक्य होते हैं, कई बार दो से ज्यादा भी होते हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं। जैसे मैं जानता हूं कि तुम्हारे अक्षर अच्छे नहीं बनते हैं। अब अगर सिर्फ इतना बोल दिया जाए कि मैं जानता हूं कि, तो आपके मन में इच्छा होगी कि आगे क्या है, तो हमने ऊपर तत्व पढ़े थे ना वाक्य के, तो फिर अगर इच्छा प्रकट हो गई आपके मन में इसको जानने की, तो फिर ये किस बात का वाक्य, इच्छा नहीं आनी चाहिए, वाक्य अपने आप में पूरा होना चाहिए। तो ये आपका क्या है, मिश्रित वाक्य है, जहां पर दोनों वाक्य एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं। जो लड़का कमरे में बैठा है, अगर आप सिर्फ इतना बोल दीजिए आएगा समझ में? नहीं आएगा, क्योंकि हमने आगे क्या लगाया है, जो। जो लड़का मेरे कमरे में बैठा है वह मेरा भाई है, तब आपका वाक्य पूरा होगा जब आप पूरा पढ़ेंगे। एक दूसरे के ऊपर ये डिपेंड होते हैं, एक प्रधान वाक्य होता है, एक आश्रित वाक्य होता है। जैसे यदि परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे। अब हम सिर्फ इतना बोल दें यदि परिश्रम करोगे, तो ये अपने आप में पूरा नहीं है, पूरा अर्थ यहाँ पर स्पष्ट नहीं कर रहा है, हमें पूरा वाक्य बोलना पड़ेगा। तो संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य में यही डिफरेंस है। संयुक्त वाक्य में दोनों वाक्य इंडिपेंडेंट होते हैं, एक दूसरे पे डिपेंड नहीं होते हैं, जबकि मिश्रित वाक्य में एक प्रधान वाक्य होता है, एक आपका आश्रित वाक्य होता है, दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं। इसको आपको याद करना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे विराम चिन्हों के बारे में। विराम चिन्ह बहुत बार पेपर में बनते हैं, आपको केवल एक चिन्ह दे दिया जाता है, बताइए ये कौन सा चिन्ह है, बताइए ये कौन सा चिन्ह है, इस प्रकार के, ठीक है। तो हम इनके बारे में देखेंगे।
इंपॉर्टेंट विराम चिन्हों के बारे में मैं आपको बताऊंगा और साथ साथ में उनकी कुछ रिलेटेड थ्योरी उसको भी हम देखेंगे, क्योंकि कई बार एग्जामिनर क्या करता है, या तो आपसे विराम चिन्ह डायरेक्ट दे देगा कि बताइए ये वाला विराम चिन्ह कहाँ इस्तेमाल करते हैं, या फिर उसकी डेफिनेशन दे देता है, ठीक है, कि या इसका सिंबल देता है आपको, एक तो बताइए ये कौन सा विराम चिन्ह है, या फिर उसके डेफिनेशन आपसे पूछ लेता है कि ऐसे विराम चिन्हों को क्या कहते हैं, उनको यहाँ पर समझेंगे। देखिए विराम चिन्ह क्या होते हैं। वाक्य को अधिक स्पष्ट प्रभावशाली बनाने के लिए लिखते समय और बोलते समय बीच में कहीं थोड़ा बहुत रुकना पड़ता है, ठीक है। लिखित भाषा में इस विश्राम को दिखाने के लिए कुछ विशेष प्रकार के चिन्हों का प्रयोग करते हैं, इनको ही विराम चिन्ह बोला जाता है। यानी कि वाक्यों को और अधिक प्रभावशाली दिखाने के लिए, उनको लगने के लिए और ज़्यादा उनके अर्थ को स्पष्ट करने के लिए कुछ गैप लिया जाता है बोलते समय या लिखते समय। तो लिखते समय हम जो गैप लेते हैं उनको दर्शाने के लिए कुछ चिन्हों का हम इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं को विराम चिन्ह कहते हैं। कौन-कौन से हैं, चलिए उनको देखते हैं। सबसे पहला है हमारा पूर्ण विराम चिन्ह, ठीक है। पूर्ण विराम चिन्ह का साइन होता है ये वाला, केवल एक डंडा, ठीक है। इसको आपको याद करना है, सिंपल है, पूछा जाता है। हिंदी में इसका प्रयोग सबसे ज्यादा बार होता है। जो पूर्ण विराम का चिन्ह होता है, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, बताइए इनमें से पूर्ण विराम का चिन्ह कौन सा है, तो ये होता है, ठीक है। इसको इंग्लिश में फुल स्टॉप बोलते हैं, जो ऐसा होता है, एक बिंदु होता है, ठीक है। हिंदी में सबसे ज्यादा प्रयोग होता है पूर्ण विराम का, ठीक है। लगभग हर वाक्य के अंत में आपका पूर्ण विराम आता है। केवल जो आपका प्रश्नवाचक चिन्ह होता है वहां पर नहीं आता, और जो विस्मयादिक आपके वाक्य होते हैं उनमें नहीं आता। बाकी सभी प्रकार, चाहे वो विधानवाचक हो चाहे वो संकेतवाचक हो, सब में आपके आखिर में क्या आता है, पूर्ण विराम आता है। तो हिंदी में सबसे ज्यादा प्रयोग इसी का होता है। ये चिन्ह हिंदी का प्राचीनतम विराम चिन्ह है। अगर पूछ लिया जाए, अभी तक तो नहीं आया है, हो सकता है आ जाए, हिंदी का सबसे प्राचीन विराम चिन्ह किससे माना जाता है, तो इसी पूर्ण विराम को माना जाता है। इसे भी आपको याद करना है, पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा जो दोहा, श्लोक, चौपाई होती हैं, उनकी पहली पंक्ति के अंत में एक पूर्ण विराम और दूसरी पंक्ति में दो पूर्ण विराम लगाने की प्रथाएं हैं। क्वेश्चन बन जाएगा, दोहा और श्लोकों के अंत में कौन सा विराम चिन्ह आता है, तो पहली पंक्ति में आपने देखा होगा कि हम जहां पे, जैसे हमने यहां पर ये दो दोहे लिख लिए, मान लीजिए दो दोहे हैं, तो पहली पंक्ति में एक और दूसरी पंक्ति में दो विराम चिन्ह आते हैं, ठीक है। तो इसको आपको याद करना है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है हमारा अर्ध विराम। अर्ध विराम की अगर हम बात करते हैं, हिंदी में इसको, इंग्लिश में इसको बोला जाता है सेमी कॉलन, ठीक है। अर्ध विराम का चिन्ह याद करना, एक डॉट होता है और उसके नीचे कॉमा होता है, ये आपका अर्ध विराम होता है। और जो अल्प विराम होता है वो एक कॉमा होता है, ठीक है। ये अल्प विराम है, ये अर्ध विराम है। इन दोनों में एग्जामिनर सबसे ज्यादा आपको कंफ्यूज करता है, ठीक है।
अर्ध विराम का प्रयोग कहां पर होता है, पहले आपको चिन्ह याद करना है, एक डॉट और उसके नीचे एक कॉमा, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें, जब किसी वाक्य को कहते हुए बीच में हल्का सा विराम लेना हो पर वाक्य को खत्म ना किया जाए तो वहां पर अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं। यानी पूर्ण विराम तो तब लगता है जब पूरा वाक्य खत्म हो गया, हमने पूर्ण विराम लगा दिया। अर्ध विराम तब लगता है जब हमें थोड़ी देर के लिए रुकना हो, ठीक है, तब हम लगाते हैं अर्ध विराम। कहां कहां इस्तेमाल होता है? दो उपवाक्यों को जोड़ता है जिन्हें और से नहीं जोड़ा जा सकता, ऐसे उपवाक्यों को जोड़ने में अर्ध विराम का इस्तेमाल होता है। कितनी अच्छाई से वो इस क्वेश्चन को डिजाइन कर सकता है कि बताइए उन उपवाक्यों को जोड़ने के लिए जिन्हें और से नहीं जोड़ा जा सकता किस विराम चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं, तब आप बताएंगे अर्ध विराम का। जैसे फलों में आम सर्वश्रेष्ठ फल माना गया है, यहां पर आपने लगा दिया अर्ध विराम क्योंकि आप और नहीं लगा सकते, किंतु श्रीनगर में और भी किस्म के फल विशेष रूप से पैदा होते हैं। तो ऐसे उपवाक्य जिनको और के माध्यम से नहीं जोड़ा जा सकता उनको हम अर्ध विराम के माध्यम से जोड़ लेते हैं, ठीक है। अगला और कहाँ होता है अर्ध विराम का इस्तेमाल? दो या दो से अधिक उपाधियों के बीच अर्ध विराम का प्रयोग होता है। ये क्वेश्चन भी बन सकता है, बता देगा आपसे, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, बताइए दो या दो से ज्यादा उपाधियों को जोड़ने में कौन से विराम चिन्ह का इस्तेमाल होता है, तो आप बताएंगे अर्ध विराम का। जैसे आपने लिखा एम ए, ठीक है, फिर आप यहाँ पे अर्ध विराम लगाएंगे और फिर लगाएंगे आप बी एड, ठीक है, इस तरीके से जैसे हमने यहाँ पर लिखा है एम ए, फिर बीच में अर्धविराम और फिर यहाँ पर बी एड। तो इसको आपको याद करना है, दो उपाधियों को अलग करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, अर्धविराम का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अल्पविराम। अल्पविराम कॉमा होता है, ठीक है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया एग्जामिनर इसमें और इसमें कंफ्यूजन कर देता है, तो ये आपका अल्पविराम है, ये आपका अर्धविराम है। अर्धविराम कहां पे जाता है आपका, जहां आपका अल्पविराम कहां पे जाता है, जहां पर अर्धविराम की तुलना में और कम देर के लिए रुकना होता है वहां पर अल्पविराम लगता है। यानी सबसे पहले हमने पूर्ण विराम देखा जहां वाक्य खत्म हो गया, जहां हमें थोड़ा देर के लिए रुकना हो वहां पे अर्धविराम, और जहां पे अर्धविराम से भी कम समय के लिए रुकना हो, थोड़ा सा गैप लेना हो, वहां पर आपका अल्प विराम जाता है, जिसे हम एक कॉमा कहते हैं, इंग्लिश में कॉमा कहते हैं, ठीक है। अब ये कहां कहां लगता है उनको देखते हैं। एक ही प्रकार के कई शब्दों का प्रयोग होने पर प्रत्येक शब्द के बाद अल्प विराम लगता है। अगर हम एक ही प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल करें, जैसे हमने यहाँ पर करा राम, कृष्ण और माधव, तो ये दोनों शब्द क्या हैं, ये संज्ञा ही तो हैं, एक ही जैसे शब्द हैं, एक व्यक्ति के नाम हैं। तो हमने यहाँ पर क्या कर दिया, इनको अलग करने के लिए कॉमा यहाँ पर लगा दिया, ठीक है। इसको आपको याद करना है। एक ही प्रकार के कई शब्दों का प्रयोग होने पर हर शब्द के बाद कौन सा विराम चिन्ह लगता है, आप बताएंगे अल्प विराम लगता है, ठीक है।
दूसरा, उद्धरण वाक्य को शेष वाक्य से अलग करने के लिए भी अल्प विराम का इस्तेमाल करते हैं। ये सारी के सारी जो लाइंस मैंने यहाँ पर लिखी हैं ये अपने आप में एक क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा। उदाहरण वाक्य को शेष वाक्य से अलग करने के लिए किस चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं, आप बताएंगे अल्प विराम का। जैसे प्रधानमंत्री ने कहा, ये क्या है, ये उदाहरण वाक्य हो गया, ठीक है, जो इन्वर्टेड कॉमा में आता है ये आपका उदाहरण वाक्य हो गया। इसके बारे में आगे बात करेंगे उदाहरण चिन्ह में। लेकिन इसको और इसको अलग करने के लिए किसका इस्तेमाल किया गया है, तो यहां पर इस कॉमे का इस्तेमाल किया गया है। इसी की बात हो रही है कि उदाहरण वाक्य को शेष वाक्य से अलग करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, कॉमा अल्प विराम का इस्तेमाल हम करते हैं, ठीक है। महीने की तारीख एवं सन को अलग करने के लिए भी कॉमे का इस्तेमाल होता है, यानी अल्प विराम का इस्तेमाल होता है। जैसे उसका जन्म 7 अक्टूबर 1985 को हुआ, तो महीने और जो आपका सन है उसे अलग करने में, तो महीने की तारीख और सन को अलग करता है कौन, आपका कॉमा करता है। इसी प्रकार शब्द युग्मों में अलगाव दिखाने के लिए भी हम किसका इस्तेमाल करते हैं, जो शब्द युग्म होते हैं, जैसे कि हम दो दो शब्दों का जोड़ा बना लीजिए, जैसे पाप और पुण्य, सच और झूठ, तो इनमें अलग-अलग दिखाने के लिए भी हम किसका इस्तेमाल करते हैं, कॉमा का इस्तेमाल करते हैं। पत्रों के संबोधन के बाद जब कोई पत्र लिखा जाता है तो उसमें क्या आता है, पूज्य बापूजी, उसके बाद कॉमा लगता है, मान्यवर फिर कॉमा लगता है, महोदया फिर कॉमा लगता है। तो जो पत्र होते हैं उनमें संबोधन के बाद भी अल्प विराम का इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन बन जाता है कि शब्द पत्रों में संबोधन के बाद कौन सा चिन्ह लगता है, तो आप बताएंगे कौन सा लगता है, कॉमा लगता है, अल्प विराम लगता है। एक चीज यहां पर याद रखने वाली है कि पत्र के अंत में भवदीया, आज्ञाकारी आदि के बाद अल्प विराम नहीं लगता है। जैसा आप लास्ट में लिखते हैं ना भवदीया, ठीक है, उसके बाद कॉमा नहीं लगता, उसके बाद वो वाक्य वहीं पे खत्म हो जाता है। तो इसको यहां पर आपको याद करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा उदाहरण चिन्ह। उदाहरण चिन्ह की अगर हम बात करते हैं, उदाहरण चिन्ह आपका इन्वर्टेड कॉमास होते हैं, जहां पर आपका सिंगल इन्वर्टेड कॉमा या डबल इन्वर्टेड कॉमा, इन दोनों के बारे में हम बात करेंगे अभी। किसी अन्य व्यक्ति के वाक्यों या शब्दों को ज्यों का त्यों रखने में इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। यानी कि अगर आपको, जैसे हमने ऊपर देखा था कि प्रधानमंत्री ने कहा है कि हमारे नवयुवकों को आगे बढ़कर कार्य करना चाहिए, तो जो नवयुवकों को आगे बढ़कर काम करना चाहिए वो सब किसमें था, इन्वर्टेड कॉमा में था। तो जब हम किसी अन्य व्यक्ति के वाक्य और शब्दों को ज्यों का त्यों रखते हैं तो वहां पर हम इन्वर्टेड कॉमास, जिसे हम उदाहरण चिन्ह कहते हैं, उनका इस्तेमाल करते हैं। जैसे तुलसीदास ने कहा, और फिर हमने क्या लगा दिया, इन्वर्टेड कॉमा, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। तो ये हमने तुलसीदास जी की जो बातें हैं उनको यहाँ पर कोट किया है, ठीक है। तो ये किसमें आती हैं, आपके उद्धरण चिन्ह में आती हैं। जब हम किसी दूसरे के वाक्य को यहाँ पर कोट करते हैं तो वहाँ पर डबल इन्वर्टेड कॉमा का इस्तेमाल होता है, और जब हम किसी वाक्य के अंदर किसी शब्द के ऊपर विशेष बल देना चाहते हैं तो वहां पर सिंगल इन्वर्टेड कॉमा का इस्तेमाल होता है। जैसे अगर मैं कह दूं रघुकुल रीत और यहां पर मैं सदा के साथ यहां पर कॉमा लगा दूं सिंगल वाला, तो इसके ऊपर हम ज़्यादा फोकस यहां पर कर रहे हैं, तो उसके लिए यूज होता है सिंगल इन्वर्टेड कॉमा, ठीक है, ये वाला। और उदाहरण के लिए ये वाला, अगर हम किसी के वाक्य को यहाँ पर कोट कर रहे होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा योजक चिन्ह। योजक चिन्ह जिसको इंग्लिश में कहते हैं हाइफन, ठीक है, ये कहां पर इस्तेमाल होता है? दो या दो से अधिक शब्दों के योग से जब कोई पद बनता है तो उसके बीच योजक चिन्ह लगाया जाता है। यानी हम एक पद बना रहे हैं जिसमें हमने दो शब्दों को आपस में जोड़ दिया, जैसे जय पराजय, शोक संतप्त, ये दोनों वाक्यों को जोड़ दिया। माता पिता, दो अलग-अलग शब्द थे ना, उनको हमने जोड़कर एक पद बना दिया। तो ये क्या हो गए, इनको जोड़ने में हम किस चिन्ह का इस्तेमाल करेंगे, योजक चिन्ह का इस्तेमाल हम करते हैं, ठीक है, इसे आपको याद करना है। नेक्स्ट है निर्देशक चिन्ह, यानी कि जिसे हम डैश कहते हैं। यहाँ पर ये गैप नहीं होता है, डैश होता है आपका ऐसा वाला, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन था नहीं इसको लगाने का, तो आप इसी से समझिए। जो निर्देशक चिन्ह होता है, जो डैश होता है, ठीक है, एक डैश सीधी रेखा थोड़ी सी बड़ी होती है योजक से, योजक छोटा होता है, डैश थोड़ा बड़ा होता है। वार्तालाप संवाद में नाम के बाद इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। यानी कि जैसे हम बात करें, महात्मा गांधी जी ने कहा, डैश हमने लगा दिया, हिंसा मत करो। महेश ने लिखा डैश, हमने आगे लिखा सत्यम शिवम सुंदरम। तो जहां पर हम कोई संवाद लिखें, कहीं पर हम वार्तालाप करें कि इसने बोला, पहले रमेश ने बोला तो हम लिख देंगे रमेश, फिर हम आगे डैश लगा देंगे, इस तरीके से। तो क्या इसका इस्तेमाल होता है, वहां पर आपके निर्देशक चिन्ह डैश का इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगला है कोष्टक। तो कोष्टक चिन्ह आप जानते हैं यही होता है आपका कोष्टक चिन्ह। कोष्टक के भीतर मुख्य उस सामग्री को रखते हैं जो मुख्य वाक्य का अंग होते हुए भी पृथक की जा सकती है। यानी कि कुछ वैसी विशेष बातें जो उसका ही पार्ट है, लेकिन अगर हम उनको दर्शाना चाहें या ना दर्शाना चाहें उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे हमने एक वाक्य लिखा, क्रिया के भेदों के उदाहरण दीजिए, हमने कोष्टक में एक्स्ट्रा सामग्री को यहाँ पर लिख दिया है, मुख्य सामग्री ही कि इनके बारे में लिखना है, लेकिन अगर ना भी लिखें तो भी फर्क नहीं पड़ेगा, इसको हम अलग कर सकते हैं। तो कोष्टक के भीतर ज़्यादातर उस सामग्री को रखा जाता है जो मुख्य वाक्य का अंग तो है लेकिन अलग की जा सकती है। जैसे क्रिया के भेदों, और हमने ब्रैकेट में लिख दिया अकर्मक और सकर्मक के उदाहरण दीजिए। तो ये क्या है हमारे, ये आपके कोष्टक चिन्ह में आ जाते हैं, ठीक है।
ज़्यादातर आपको केवल जो चिन्ह होते हैं वो पहचानने के लिए आते हैं, बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपको जैसे ये वाले भी क्वेश्चन भी बन जाते हैं, डेफिनेशन से भी बन जाते हैं कि किस चिन्ह का प्रयोग कहाँ पर होता है, लेकिन ज़्यादातर पहचानने के लिए आते हैं। अब वो आपसे डेफिनेशन भी पूछने लगा है, ठीक है, तो आपको डेफिनेशन भी याद करनी है। नेक्स्ट है हंसबद, जिसे हम कहते हैं त्रुटि बोधक चिन्ह, ठीक है। जो हंस बोधक आपका हंसपद या त्रुटि त्रुटि बोधक चिन्ह होता है जिसे हम ऐसे में लगाते हैं, ठीक है। जब वाक्य में कोई शब्द या अक्षर लिखते समय छूट जाता है तो छूटे हुए वाक्य के नीचे हंसबद्ध चिन्ह का प्रयोग करते हैं और उस शब्द को ऊपर लिख लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर कुछ छूट गया तो हम इसके नीचे हंसपद का चिन्ह लगाते हैं और बाकी जो हमारा छूटा होता है उसे यहाँ पर ऊपर लिख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन पेपर में बनता है कि अगर कोई त्रुटि हो जाती है उसको ठीक करने में किसका इस्तेमाल करते हैं, हंसपद चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं। एग्जामिनर आपको वहां पर ब्रैकेट में त्रुटि बोधक लिखकर नहीं देगा, केवल हंसपद देगा, क्योंकि अगर ये दे देगा आप पहचान जाएंगे, तो आपको हंसपद देगा। तो याद करना हंसपद चिन्ह यानी कि ये वाला चिन्ह होता है जहां पर कोई मिस्टेक हो जाती है या कोई शब्द वहां पर छूट जाता है तो इसके माध्यम से उसे लिख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा रेखांकन। रेखांकन की बात करें यानी अंडरलाइन की हम बात कर रहे हैं। वाक्य में महत्वपूर्ण शब्द पद वाक्य को रेखांकित कर दिया जाता है। जैसे कोई वाक्य हमने लिखा और उसमें कुछ लाइनें इंपॉर्टेंट है तो हमने क्या कर दिया, जैसे हमारा ये पूरा वाक्य है, वाक्य में महत्वपूर्ण और इसके नीचे मैं अंडरलाइन कर दूं कि इन तीनों को शब्द पद वाक्य को रेखांकित कर दिया जाता है। तो ये अंडरलाइन यानी कि किसी महत्वपूर्ण जो चीजें हैं वाक्य के अंदर उनको दर्शाने के लिए आप अंडरलाइन कर सकते हैं, ठीक है। अगला आता है लाघव चिन्ह। इसका अर्थ क्या होता है, कहां पर यह इस्तेमाल होता है, देखिए लाघव चिन्ह का सिंपल आपने देख लिया, सिंबल होता है एक जीरो, ठीक है, ये वाला। संक्षिप्त रूप लिखने के लिए लाघव चिन्ह का प्रयोग करते हैं। अगर कोई संक्षिप्त रूप आपको लिखना है तो उसमें हमेशा लाघव चिन्ह का इस्तेमाल होता है। जैसे हमने यहां पर लिखा ये, तो क्र, उसके बाद हमने चिन्ह लगा दिया, फिर प, फिर यू. इसका पूरा नाम होता है कृपया पन्ना उलटिए। आपने देखा होगा हर एग्जाम में भी होता है, जैसे पीटीयू लिखा होता है, हिंदी में बात करें तो की पी यू लिखा होता है, जिसका फुल फॉर्म होता है ये, ठीक है। तो लाघव चिन्ह शॉर्ट फॉर्म में लिखने में इस्तेमाल होते हैं, इसे आपको याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा है लोप चिन्ह, इसको बोला जाता है मार्क ऑफ ओमिशन, यानी कि लोपता का जहां पर भाव होता है। जैसे जब वाक्य या अनुच्छेद में कुछ अंश छोड़कर लिखना हो तो लोप चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे परीक्षा की घड़ी आ गई है, फिर हमने डॉट डॉट लगा दिए, हम करेंगे या मरेंगे। तो ये क्या है आपके यहाँ पर जो चिन्ह का इस्तेमाल किया गया है, लोप चिन्ह का इस्तेमाल हुआ है। ये क्वेश्चन बनेगा, बताइए लोप चिन्ह का सिंबल क्या होता है, तो लोप चिन्ह का सिंबल होता है डॉट डॉट डॉट, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा विवरण चिन्ह। विवरण चिन्ह की बात करते हैं तो विवरण चिन्ह होता है, इसका प्रयोग उन स्थानों पर किया जाता है जहां पर कोई सूचना, निर्देश आदि विवरण देना होता है, ठीक है, वहां पर हम विवरण चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं। विवरण चिन्ह का सिंबल होता है ये, ठीक है, दो बिंदु और उसके बीच में एक डैश। तो ये विवरण चिन्ह का सिंबल होता है जहां पर हमें कोई सूचना, आदेश, निर्देश देना होता है, वहां पर इसका इस्तेमाल होता है। जैसे अगर हम हिंदी में बात करें तो ज़्यादातर इसका इस्तेमाल जब हम गद्यांश का भावार्थ लिखते हैं तो उसमें इसका इस्तेमाल होता है। हम ऐसे ही तो लिखते हैं भावार्थ, उसके बाद हम ये विवरण चिन्ह लगाते हैं और फिर लिखना शुरू करते हैं, ठीक है। तो हम सूचना, निर्देश, आदेश या कहीं पर विवरण देना हो तो विवरण चिन्ह का इस्तेमाल होता है। विवरण चिन्ह का सिंबल ये होता है, इसे भी आपको याद करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने जो आपके विराम चिन्ह हैं उनको भी कवर कर लिया है। अभी तक हमने सबसे पहले visheshan को कवर किया, फिर हमने अव्यय को कवर किया जिसके भीतर हमने kriya visheshan, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और उसके साथ साथ विस्मयादि बोधक को हमने वहां पर कवर किया, ठीक है, अव्ययों को कवर किया। फिर हमने जो आपके लिंग थे, जो आपके वचन थे, जो उसके बाद हमने vakya parichay को देखा, उसके बाद हमने यहाँ पर विराम चिन्हों को देखा। अब हम पढ़ेंगे alankar के बारे में, ठीक है। चलिए तो अब हम यहाँ पर alankar के बारे में बात करेंगे। देखिए alankar क्या होता है। alankar जिन तत्वों से काव्य की शोभा बढ़ती है उसे alankar बोला जाता है, ठीक है। alankar का शाब्दिक अर्थ होता है आभूषण या श्रृंगार। आपको ये चीज याद करनी है, क्वेश्चन पूछा जाता है alankar का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो ये होता है आभूषण। जैसे आभूषणों से शरीर की शोभा बढ़ती है, उसी प्रकार अगर हम किसी भी काव्य में alankar का इस्तेमाल करते हैं तो उससे काव्य की शोभा बढ़ जाती है, ठीक है। अब हम इसके प्रकारों के बारे में बात करेंगे जहां से आपके सबसे ज्यादा क्वेश्चन बन जाते हैं। alankar के प्रकार, देखिए alankar आपके मेनली दो प्रकार के होते हैं। तीसरा प्रकार भी दिया जाता है जो आपका आधुनिक alankar जिसको बोला जाता है, जिसमें मानवीकरण होता है, उसके बारे में लास्ट में थोड़ी सी बात करेंगे, वहां से आपके ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते। मैक्सिमम क्वेश्चन आपके बनते हैं alankar के जो ये दो महत्वपूर्ण प्रकार हैं। एक है आपका शब्द alankar और एक होता है आपका अर्थ alankar. कई बार तो एग्जाम में क्वेश्चन यही बन जाता है कि आपको चार अलंकारों के नाम दे देगा और कहेगा बताइए इनमें से कौन सा शब्द alankar है, कौन सा अर्थ alankar है, ठीक है। दो महत्वपूर्ण हमने पढ़ने हैं, एक शब्द alankar, ऐसे alankar जो शब्दों पर आश्रित होते हैं, ठीक है, और दूसरा अर्थ alankar जो अर्थ के ऊपर आश्रित होते हैं। अब इनके बारे में हम यहां पर पढ़ेंगे, ठीक है।
चलिए शब्द अलंकार की बात करें, यानी कि नाम से ही पता चल रहा है जो शब्द के ऊपर डिपेंड होते हैं, ऐसे अलंकार जो शब्दों के माध्यम से, शब्दों का इस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है कि उनके माध्यम से काव्य की शोभा बढ़ जाती है, वो आपके शब्द अलंकार कहलाते हैं। कौन-कौन से इसमें शामिल हैं? अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, ये टॉप तीन आपको याद करने हैं, ये शब्द अलंकार में आते हैं। साथ में वक्रोक्ति और विप्सा अलंकार, ये दोनों भी आपके शब्द अलंकार में आते हैं। ठीक है, अब हम इनके बारे में एक एक करके डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, और फिर हम अर्थ अलंकार के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला शब्द अलंकार है हमारा अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास अलंकार क्या होता है? जहां पर एक या एक से अधिक वर्णों की आवृत्ति एक से अधिक बार क्रमशः होती है, वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। यानी कि जहां पर वर्णों की आवृत्ति होती है, वर्णों की आवृत्ति होती है, वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें, तो यहां पर जो ये चा वर्ण है, हम पूरे शब्द की बात नहीं कर रहे, हम केवल एक वर्ण की बात कर रहे हैं। तो यहां पर चा वर्ण बार बार रिपीट हुआ है, ठीक है, लगातार रिपीट हुआ है, तो ये हो जाएगा अनुप्रास अलंकार। दूसरा, दमके दतिया दुति दामिनी जियो, तो यहां पर दा जो वर्ण है ये लगातार रिपीट हुआ है। जहां पर वर्ण रिपीट होता है वहां पर हमेशा अनुप्रास अलंकार होता है। ठीक है, इसको आपको याद करना है। और एग्जाम्पल यहां पर देखिए, कालंदी कूल कंदम की डारन, तो यहां पर का जो ये वर्ण है बार बार रिपीट हुआ है। तरणी तनुजा तट तमाल तरुवर, यहां पर ता वाला वर्ण बार बार रिपीट हुआ है। मुदित महिपति मंदिर, यहां पर मां वाला जो वर्ण है बार बार रिपीट हुआ है। नीचे वाली पंक्ति में शाह वर्ण रिपीट हुआ है। भू भूरी भूरी भेदभाव भूमि से भगा दिया, तो यहां पर भा वाला शब्द बार बार रिपीट हुआ है, भा वर्ण रिपीट हुआ है। तो आप अच्छे से समझ गए होंगे, जहां पर वर्णों का रिपीटिशन होता है, जहां पर कोई एक वर्ण एक से अधिक बार आता है, तो वह वहां पर आपका अनुप्रास अलंकार होता है। ठीक है, तो वर्ण रिपीट होगा, अनुप्रास अलंकार वहां पर हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं हमारे दूसरे अलंकार पर। दूसरा अलंकार है यमक अलंकार। ये भी एक शब्द अलंकार है, जहां पर कोई शब्द एक से अधिक बार आता है और उसके अर्थ अलग-अलग होते हैं, वहां पर अलंकार कौन सा होता है? यमक होता है। अनुप्रास में वर्ण रिपीट हो रहा था, यमक अलंकार में पूरा का पूरा शब्द रिपीट होता है। ठीक है, यानी कि शब्द एक से अधिक बार आता है और उसके जो अर्थ होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। जैसे पहला एग्जाम्पल है कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय वह खाए बौराए जग या पाए बौराए। ठीक है, तो यहां पर कनक कनक शब्द दो बार आया है, दोनों बार इसका अर्थ अलग है। पहले वाले कनक का अर्थ हो गया यहां पर आपका धतूरा और दूसरे वाले का अर्थ हो गया सोना। ठीक है, कि जो इसे खाए वो भी बौरा जाए और जो इसे पाए वो भी बौरा जाए। तो पहले वाले का लिए क्या है, धतूरा, और दूसरा वाला सोना। तो यहां पर शब्द रिपीट हुआ है, तो यहां पर कौन सा alankar होगा, यहां पर यमक alankar होगा। दूसरा है काली घटा का घमंड घटा। अब यहां पर देखिए घटा शब्द दो बार आया है, ठीक है, लेकिन दोनों में अर्थ इसके अलग-अलग हैं। पहले वाले घटा का मतलब है काली घटा यानी काले बादलों का समूह, तो इस वाले घटा का मतलब है बादलों का समूह। और दूसरा वाला जो घटा है घमंड घटा यानी घमंड, घमंड उनका कम हो गया, घट गया, तो इस वाले घटा का अर्थ है कम हो गया। तो यहां पर शब्द रिपीट होता है यमक alankar में। अनुप्रास में हमने क्या पढ़ा, वर्ण रिपीट होता है, यहां पर शब्द रिपीट होगा, वहां पर आपका यमक alankar होता है। जैसे तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है, यहां पर ये तीन बेर शब्द दो बार आया है। पहले वाले तीन बेर का मतलब है कि वो दिन में तीन बार खाती है और दूसरे वाले का तीन बेर का मतलब है कि वो तीन फल खाती है। तो शब्द रिपीट हुआ है लेकिन दोनों का अर्थ हर बार उसका अर्थ क्या होगा, अलग-अलग उसका अर्थ यहाँ पर होगा। तो इसे आपको याद करना है। बेसिक डिफरेंस इन दोनों में यही है, अनुप्रास में वर्ण रिपीट होता है और यमक में शब्द रिपीट यहाँ पर हो जाता है। ठीक है, उम्मीद है एग्जाम्पल से आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब आते हैं तीसरे महत्वपूर्ण शब्द alankar है श्लेष alankar, इसके बारे में। एक शब्द में एक से अधिक अर्थ जहां पर जुड़े होते हैं वहां पर आपका श्लेष alankar होता है। यानी शब्द एक ही बार इस्तेमाल होगा लेकिन उसके अर्थ जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, वहां पर आपका श्लेष alankar होता है। अब तीनों का कंपैरिजन कीजिए। अनुप्रास में हमने कहा वर्ण रिपीट होगा, यमक में हमने बोला शब्द रिपीट होगा और श्लेष alankar में शब्द एक ही बार आता है लेकिन अर्थ उसके अलग-अलग होते हैं, दो से ज्यादा उसके अर्थ यहां पर हो जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल से देखिए, मंगन को देखी पट देता बार बार। अब जैसे ही कोई मांगने वाले को देखता है, यहां पर पट शब्द आया है एक ही बार, लेकिन इसके यहां पर दो अर्थ हैं। पहला अर्थ है कि पट देत बार बार यानी कि बार बार उसको वो वस्त्र दे देता है, और दूसरा कि जैसे ही मांगने वाले को देखता है वो पट देत बार बार यानी कि अपना जो दरवाजा है उसे बंद कर देता है। ठीक है, तो इसके दो अर्थ हैं। शब्द एक ही आया है पट, लेकिन इसके दो अर्थ हैं, एक में कपाट और एक में आपके वस्त्र। इसी प्रकार दूसरा देखिए, चरण धरत चिंता करत चितवन चारुहु ओर, सुबरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। अब यहां पर शुभरन शब्द एक बार आया है, लेकिन अलग-अलग प्रसंग में इसका अर्थ यहां पर अलग-अलग है। कवि के लिए इसका अर्थ अलग है, व्यभिचारी के लिए अलग है, चोर के लिए अलग है। सुभरन का अर्थ कवि के लिए हो गया सुंदर अक्षर, ठीक है, जो खोज रहा है कवि वो सुंदर अक्षरों को खोज रहा है। व्यभिचारी सुंदर स्त्री को खोज रहा है, चोर सोने को खोज रहा है। शब्द एक बार आया लेकिन अर्थ इसके साथ जो अर्थ जुड़े हुए हैं वो एक से ज्यादा जुड़े हुए हैं, जो हमने इसकी डेफिनेशन पढ़ी। अलंकारों को लेकर एक चीज को याद करना, आपसे इसकी परिभाषाएं भी डायरेक्ट क्वेश्चन में एमसीक्यू बनाकर पूछी जाती हैं। पूछा जाता है जहां पर एक शब्द में एक से अधिक अर्थ जुड़े हों कौन सा अलंकार होता है। तो अभी हमने श्लेष अलंकार की डेफिनेशन क्या पढ़ी, एक शब्द में एक से अधिक अर्थ जुड़े हों वो श्लेष अलंकार हो जाता है। तो यहां पर शब्द एक ही है लेकिन अर्थ अलग-अलग हैं, कवि के लिए अलग है, इसके लिए अलग है, इसके लिए अलग है, ठीक है। इसी प्रकार तीसरा एग्जाम्पल देखिए, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। अब इनके लिए भी अलग-अलग इसका अर्थ है, ठीक है। एक यहां पर जो पानी शब्द है एक ही बार आया है, लेकिन मोती के लिए इसका अर्थ चमक से है, मानुष यानी मनुष्य के लिए इसका अर्थ यहां पर जो विनम्रता है उसके साथ है, चून यानी जो आटा है उसके लिए इसका अर्थ यहां पर पानी के समान है। तो शब्द एक बार, अर्थ अनेक बार, अर्थ अनेक उससे जुड़े होते हैं, वहां पर आपका श्लेष अलंकार हो जाता है। उम्मीद है ये तीनों अलंकार आपके अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अनुप्रास में वर्ण रिपीट होता है, यमक अलंकार में शब्द रिपीट होता है, अर्थ अलग-अलग होते हैं। श्लेष अलंकार में शब्द एक ही बार आता है लेकिन अर्थ उसके साथ अलग-अलग जुड़े हुए हो जाते हैं, ठीक है, इसको आपको याद करना है। चलिए चौथा अलंकार है जो इंपॉर्टेंट शब्द अलंकार में वक्रोक्ति अलंकार। टॉप तीन हमने देख लिए हैं, यहीं से ज्यादा क्वेश्चन आपके बनते हैं शब्द अलंकार में। वक्रोक्ति अलंकार की बात करें, प्रत्यक्ष अर्थ के अतिरिक्त जहां पर भिन्न अर्थ हमें दिखाई देता है वहां पर आपका वक्रोक्ति अलंकार हो जाता है। यानी किसी भी वाक्य के अंदर जो वक्ता है, जो कहने वाला है, उसने जिस आशय में कोई प्रश्न पूछा उसके अतिरिक्त कोई दूसरा प्रश्न का उत्तर वहां पर आता है तो वहां पर आपका वक्रोक्ति अलंकार हो जाता है। जैसे इस वाले एग्जाम्पल को पढ़िए, एक कबूतर देख हाथ में पूछा कहां अपर है, उसने कहा अपर कैसा, वह उड़ गया शपर है। वक्रोक्ति अलंकार यानी कि यहां पर उसने पूछा कुछ और, यहां पर उसने बताया कुछ और, ठीक है। पहली पंक्ति में वो पूछ रहा है, उसने हाथ में एक कबूतर देखा और वो पूछ रहा है कि कहां अपर है, यानी कहां दूसरा है, ठीक है। उसने एक देखा, वो दूसरे के बारे में पूछ रहा है, जबकि जवाब में आया कि अपर कैसा, वो तो उड़ गया सपर है। यानी कि इसने यहां पर इसका जवाब दिया कि वो अपर नहीं है, यानी उसके भी पर हैं और जिसके वजह से वो उड़ भी गया है, तो वो अपर नहीं है, वो तो उड़ गया। जबकि उसने पूछा क्या था कि दूसरा कहाँ है, उसने जवाब दिया कि नहीं, उसके पर हैं, वो अपर नहीं था, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपका कौन सा alankar होता है, वक्रोक्ति alankar होता है, जहां पर प्रत्यक्ष अर्थ के अतिरिक्त भिन्न अर्थ वहां पर दिया जाता है। यहां पर पूछा कुछ और जाता है, जवाब कुछ और आता है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद एक और जो हमने पांचवां alankar देखा था आपके शब्दा alankar में, विप्सा alankar, ठीक है। इससे भी आपके ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं, टॉप तीन से ही ज्यादा आपके प्रश्न बनते हैं। विप्सा alankar में क्या होता है, जहां पर मनोभावों को, फीलिंग्स को यानी कि जहां पर दर्शाया जाता है, उनको दर्शाने के लिए शब्दों को रिपीट किया जाता है, वहां पर आपका विप्सा alankar हो जाता है। शब्द रिपीट होंगे लेकिन किसके लिए, मनोभावों को प्रकट करने के लिए शब्द जहां पर दोहराए जाते हैं वहां पर आपका विप्सा alankar हो जाता है। इसको भी याद रखना है, लेकिन ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनता है, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे अर्थ alankar के बारे में। जैसे हमने ऊपर बात करी अर्थ alankar क्या होते हैं, अर्थ alankar यानी अर्थ alankar आपके अर्थ पर आधारित हो जाते हैं, ठीक है। जैसे जहां पर किसी भी कविता या काव्य में जो उसकी शोभा है वो विशेष शब्दों की वजह से ना बढ़ाकर उसके अर्थ के वजह से बढ़ रही होती है, वहीं पर आपका अर्थ alankar हो जाता है, ठीक है। अब इसके हम विभिन्न प्रकारों को यहां पर पढ़ेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो अर्थ alankar है वो है आपका उपमा alankar. उपमा alankar क्या है? जहां दो वस्तुओं में गुण धर्म के आधार पर समानता का वर्णन किया जाता है वहां पर आपका उपमा alankar हो जाता है, ठीक है। यानी दो वस्तुओं के किसी गुण को लेकर के दोनों में हम समानता का वर्णन कर देते हैं कि दोनों तो एक जैसे हैं, वहां पर आपका उपमा alankar हो जाता है। नाम से ही आप बता देंगे जहां पर किसी चीज की किसी चीज के साथ उपमा दी जाती है, ठीक है। जैसे मुख चंद्र सा सुंदर है, तो यहां पर मुंह को चांद के समान सुंदर बताया गया है, यानी कि मुंह के साथ चांद की उपमा दी गई है, ठीक है। हरिपद कोमल कमल से, यहां पर हरिपद की तुलना कमल की कोमलता के साथ करी गई है। निर्मल तेरा नीर अमृत के सम उत्तम है, तो यहां पर उस नीर की तुलना अमृत के साथ करी गई है कि उसकी तरह ही यहां काफी ज्यादा उत्तम है। तो जहां पर दो वस्तुओं के किसी भी गुण के आधार पर उनमें समानता दिखाई जाती है, उनकी समानता का वर्णन किया जाता है, वहां पर आपका उपमा alankar हो जाता है, ठीक है। ये सारे एग्जाम्पल आपके उपमा alankar के हैं। जैसे मोती की लड़ियों से सुंदर झरते हैं झाग भरे निर्झर। तो यहाँ पर झाग से भरे हुए जो झरने हैं उनकी तुलना मोती की लड़ियों से करी जा रही है। तो जहाँ पर समान गुणों की तुलना या उनकी समानता का वर्णन किया जाता है, दो वस्तुओं के गुणों के समानता का वर्णन, वहां पर आपका उपमा अलंकार हो जाता है। ठीक है, जिस प्रकार ये भी है, ये वाला तो बहुत बार पूछा जाता है, इसमें कौन सा अलंकार है, पीपर पात सरिस मंडोला, तो इसमें आपका जो उपमा अलंकार है वो यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, उपमा अलंकार के कुछ इंपॉर्टेंट अंग हैं जो पूछे जाते हैं, जैसे पहला है उपमेय, फिर आता है उपमान, फिर आता है समान धर्म और फिर आता है वाचक शब्द। उपमेय क्या होता है? जिसकी उपमा दी जाती है वो उपमेय में आता है, यानी वह वस्तु जिसकी समानता की जाए। जैसे हमने ऊपर एग्जाम्पल में देखा कि मुख चंद्र सा है, तो हमने मुंह की समानता के बारे में बात करी है, तो वहां पर आपका क्या हो जाएगा, उपमेय हो गया मुंह। उपमान, जिससे उपमा दी जाए, जिसके साथ उसको वहां पर उसकी समानता का वर्णन किया जाए, जैसे मुंह की समानता का वर्णन चांद के साथ किया जा रहा था, तो वहां पर क्या हो जाएगा, चांद उपमान हो जाएगा। ठीक है, जिसकी उपमा दी जाए वो आपका उपमेय, जिसके साथ दिया जाए वो आपका उपमान। समान धर्म यानी आपका उपमेय और उपमान में पाया जाने वाला उभयनिष्ठ गुण वो हो गया आपका समान धर्म। जैसे हमने मुंह और चंद्रमा की समानता का वर्णन किया, दोनों में समान क्या था, सुंदर, कि मुंह जो है वो चंद्रमा के जैसे सुंदर है, तो सुंदरता यहां पर क्या है, समान धर्म है जो दोनों में है, जिस चीज को हम दोनों की कंपेयर कर रहे हैं। और चौथा है वाचक शब्द। उपमेय और उपमान की समता बताने वाले शब्द यहाँ पर आपके वाचक शब्द कहलाते हैं, जैसे सा, ऐसा, जैसा, ज्यों, सादृश्य या समान। जैसे हमने ऊपर देखा मुख चंद्र सा सुंदर है, तो यहाँ पर जो सा है वो क्या है, आपका वाचक शब्द है। तो इसे आपको याद करना है। ठीक है, ये पूछा जाता है उपमेय क्या होता है, उपमान क्या होता है, ये सारी बातें आपसे पूछी जाती हैं। अब जैसे वाला सेंटेंस हमने ऊपर देखा कि मुख चंद्र सा सुंदर है, ठीक है, यहां पर आते हैं, मुख चंद्र सा सुंदर है, यहां पर आपका उपमा क्या होगा, उपमेय क्या होगा, उपमान क्या होगा। देखिए उपमेय है यहां पर आपका मुख, उपमान है आपका चंद्र, ठीक है, समान धर्म है यहां पर आपका सुंदर, और जो वाचक शब्द है वो है आपका यहां पर सा, जिसके मदद से इन दोनों की समानता का वर्णन किया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा यहां पर प्रतीप अलंकार। उपमा अलंकार हमने देख लिया, उसके बारे में हमने सारी जानकारियां देख ली। अब आते हैं प्रतीप अलंकार पे। ये दूसरा है अर्थ अलंकार के अंदर। उपमा अलंकार का विपरीत होता है ये। जैसे उपमा में हमने देखा यहाँ पर उपमा अलंकार का उल्टा होता है, यहाँ पर जो उपमेय होता है, देखिए हमने दो चीजें पढ़ी ना, एक हमने पढ़ा उपमान, एक हमने पढ़ा उपमेय। ठीक है, उपमेय वो होता है जैसे हमने ऊपर देखा मुख और यहाँ पर चंद्र। ठीक है, ये उपमान है, ये मुंह है।
प्रतीप अलंकार के अंदर जो ये उपमेय होता है इसी को श्रेष्ठ दिखा दिया जाता है कि ये तो चांद से भी अच्छा है। जैसे मुख सा चांद है, ऊपर हमने चांद सा मुख बोल रहे थे लेकिन हम कह रहे हैं कि मुंह जैसा चांद है, तो यहां पर हमने उल्टा कर दिया। उपमा अलंकार में हमने उपमान को श्रेष्ठ रखा था कि चांद के जैसा है, चांद के साथ हम उसे कंपेयर कर रहे थे, लेकिन अब हमने यहां पर क्या कर रहे हैं, चांद को हम मुंह के साथ कंपेयर कर रहे हैं कि मुख सा चंद्र है। ठीक है, तो इसको याद करना है, उपमा का ठीक उल्टा हो जाता है प्रतीप अलंकार में। ठीक है, चलिए अगला आता है जो इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन बन जाता है। तीन टॉप तीन जो हमने शब्द अलंकार में देखे, उसके बाद एक उपमा अलंकार, उसके बाद उत्प्रेक्षा, रूपक, यहां से क्वेश्चन आपके ज्यादा बनते हैं। ठीक है, जहां पर गुण धर्म की अत्यंत समानता होने के कारण उपमेय में उपमान की कल्पना अथवा संभावना प्रकट की जाती है, वहां पर आपका उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाता है। यानी कि जहां पर मान लिया जाता, अभी तो हम ऊपर समानता का हम वहां पर कर रहे थे कि उसके जैसा है, हम यहां पर उसे ही मान लेते हैं कि ये तो वही है। जैसे मुख मानो चंद्र है, हमने ऊपर क्या पढ़ा, हम ऊपर पढ़ रहे थे कि मुख चंद्र सा सुंदर है, उसके जैसे सुंदर है। हमने यहाँ पर मान लिया कि मुख ही मानो यहाँ पर चंद्र है। तो जहाँ पर मानने की बात आ जाए, जहाँ पर कल्पना या संभावना प्रकट कर दी जाए कि जो आपका उन दोनों में इतनी ज़्यादा समानता है कि हम दोनों को एक ही मान लेते हैं कि मानो एक ही है, तो वहाँ पर आपका उत्प्रेक्षा अलंकार आता है। इसके जो पहचानने के शब्द होते हैं उत्प्रेक्षा अलंकार को, जैसे मानो शब्द आपको दिख जाएगा, इसके अलावा जानो, ठीक है, ये सारे शब्द इसी से मिलते जुलते हैं। मानो, मनु, जनु, जानो, ये सब इसके पहचानने के शब्द हैं जहां पर दोनों को एक ही मान लिया जाता है। ठीक है, तो मुख मानो चंद्र है, यहां पर आपका उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। ठीक है, चौथा आता है रूपक अलंकार। यहां से भी आपके बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं। रूपक अलंकार में क्या होता है, उपमेय में उपमान का अभेद आरोप कर दिया जाता है। सबसे पहले हमने उपमा में समानता देखी कि उसके जैसा है, फिर हमने उत्प्रेक्षा में देखा कि उसी को मान रहा है, यहां पर उसने उसे घोषित ही कर दिया कि ये वही है, कंफर्म वही है। वहां पे केवल संभावनाएं आ रही थी उत्प्रेक्षा में, लेकिन रूपक में क्या हुआ, उपमेय में उपमान का उसने अभेद आरोप कर दिया कि दोनों के दोनों एक ही हैं, मुख चंद्र है। अब ना मान रहा है ना उसके जैसा बोल रहा है, इसने इसको वही घोषित कर दिया है। तो यहां पर होता है आपका रूपक अलंकार कि हम जब दोनों को एक ही रूप मान लेते हैं कि मुख मानो चंद्र हमने नहीं बोला, वो उत्प्रेक्षा में था, हमने यहां पर दोनों को एक ही मान लिया कि मुख चंद्र है, तो यहां पर होता है रूपक अलंकार। जिस प्रकार चरण कमल बंदो हरिराई, तो यहां पर भी आपका क्या है, यहां पर भी आपका रूपक अलंकार है। यहां पर चरण और कमल को एक ही बता दिया गया है कि जो चरण है वो कमल ही हैं, ठीक है, कमल के समान होने थे लेकिन वही है यहां पर, ठीक है। जैसे अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नागरी। तो यहाँ पर भी उसने क्या कर दिया, इन दोनों को एक ही बता दिया कि अंबर रूपी, अंबर जैसा जो पनघट है वहां पर ताराघट उषा नागरी यानी तारा रूपी घड़े यहाँ पर वो डुबा रही है। तो यहाँ पर उसने एक ही मान लिया कि पनघट कैसा है, अंबर के जैसा है। जो यहाँ पर तारा घट है यानी कि तारे जैसे जो घड़े हैं उनको वो यहाँ पर डुबा रही है। तो यहाँ पर जहाँ पर आपका क्या कर दिया जाए, उपमेय और उपमान दोनों को एक ही बोल दिया जाए, वहां पर आपका रूपक अलंकार हो जाता है। ठीक है, इसको आपको याद करना है। अगला है अतिशयोक्ति अलंकार। इसमें क्या होता है, अतिशयोक्ति अलंकार में उपमेय को निगलकर उपमान के साथ अभिन्नता प्रदर्शित की जाती है। कि यहाँ पर सीधा बोल दिया जाता है कि यहाँ पर अब जिसकी हम तुलना कर रहे थे, जैसे हम ऊपर मुंह की तुलना कर रहे थे, मुख की तुलना कर रहे थे, उसे ही हटा दिया, सीधा उसे ही चांद बोल दिया। ठीक है, अभी तक तो हम कंपेयर करे जा रहे थे कि ये उसके जैसा है, सेम उसी की तरह है, यहाँ पर अब उसने नाम ही उसका वही कर दिया। तो वहां पर आपका क्या होता है, अतिशयोक्ति। सिंपल भाषा में जहां पर कोई चीज बहुत बढ़ा चढ़ा कर बोल दी जाती है वहां पर आपका अतिशयोक्ति अलंकार हो जाता है। जैसे आप किसी के मुंह को सीधा कह रहे हो कि यह चंद्र है, तो आपने बहुत बढ़ा चढ़ा कर बात यहां पर कह दी है, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। दूसरे एग्जाम्पल से समझिए, हनुमान की पूंछ में लगन ना पाई आग, लंका सिगरी जरी गई, गई निराश, निरासर निशाचर भाग। यानी कि हनुमान की पूंछ में आग लगी ना थी कि उससे पहले ही पूरी की पूरी लंका जल गई और जो राक्षस थे वो भाग गए। तो यहाँ पर हनुमान जी की शक्ति का एक बढ़ा चढ़ाकर यहाँ पर वर्णन किया गया है कि बिना आग लगे ही उन्होंने पूरी लंका को यहाँ पर जला दिया था। ठीक है, जैसे आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। कि राणा ने सोचा भी नहीं और तब तक चेतक वहां चला गया। तो यहां पर चेतक की शक्ति का एक अतिशयोक्ति रूप में वर्णन यहां पर किया गया है। ठीक है, तो ऐसे जहां पर कोई बात बढ़ा चढ़ा कर पेश की जाए वहां पर आपका कौन सा अलंकार होता है, अतिशयोक्ति अलंकार हो जाता है। ठीक है, इसे आपको याद करना है। भ्रांतिमान अलंकार क्या होता है? सादृश्य के कारण एक वस्तु को दूसरी वस्तु मान लेना उसे कहा जाता है भ्रांतिमान अलंकार। यानी जहां पर एक वस्तु को भ्रम से दूसरी वस्तु मान लिया जाता है वहां पर आपका भ्रांतिमान अलंकार हो जाता है। जैसे फीरत घरन नूतन पथिक चले चकित चित भागी, फूलियों देखी पलासवन समूह समुझी दवागी। यानी कि जो पथिक थे, जो जंगलों में घूमने जा रहे थे, उन्होंने पलाश का फूल देखा और उसे दवाग्नि यानी कि जो वन अग्नि थी वो समझकर वो वहां से भाग गए। पलाश का फूल काफी ज्यादा लाल होता है, तो वो उन्होंने भ्रम के वजह से इसे क्या समझ लिया, आग समझ लिया और फिर वो जंगल से भाग गए। तो जहां पर हम एक वस्तु को भ्रम के कारण दूसरी वस्तु समझ लेते हैं वहां पर आपका भ्रांतिमान अलंकार हो जाता है। ठीक है, इसे आपको याद करना है।
एक और चीज, एक आपका भ्रांतिमान अलंकार होता है और एक आपका संदेह अलंकार हो जाता है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इन दोनों में सिर्फ एक डिफरेंस है। भ्रांतिमान अलंकार में जो भ्रम होता है उसे सत्य मान लिया जाता है, जबकि संदेह अलंकार में जो संदेह होता है वो बना हुआ रहता है, वो डाउट पूरे वाक्य में बना रहता है। भ्रांतिमान में जैसे यहाँ पर हुआ, उन्होंने प्लास को यहाँ पर उनको संदेह नहीं हुआ कि आग हो सकती है, उन्होंने इसे आग ही समझ लिया था। ठीक है, तो वहां पर आपका भ्रांतिमान होता है जहां पर जो आपका भ्रम है उसे सत्य मान लिया जाए, और वहां पर आपका संदेह अलंकार होता है जहां पर जो आपका भ्रम है उसमें संदेह होता है कि क्या ये है या नहीं है। ठीक है, ये दोनों में ये डिफरेंस था। नेक्स्ट है उल्लेख अलंकार। अब हम बात करेंगे उल्लेख अलंकार के बारे में। जहां एक वस्तु का वर्णन अनेक प्रकार से किया जाए वहां पर आपका उल्लेख अलंकार हो जाता है। यानी एक ही वस्तु के बारे में हम बात करें लेकिन अलग-अलग प्रकार से उसका वर्णन किया जा रहा है तो वहां पर आपका उल्लेख अलंकार हो जाता है। जैसे तू रूप है किरण में, सौंदर्य है सुमन में, तू प्राण है पवन में, विस्तार है गगन में। तो यहाँ पर एक ही की बात की जा रही है लेकिन अलग-अलग तरीके से उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। वहां पर कौन सा अलंकार होता है? उल्लेख अलंकार। नेक्स्ट है हमारा दृष्टांत अलंकार। दृष्टांत अलंकार कुछ वर्षों से काफी ज्यादा परीक्षाओं में पूछे जाने लगा है। जो इंपॉर्टेंट है वो सारे मैं आपको बताते हुए चल रहा हूं। शब्दालंकार में टॉप तीन जो हमने देखे, अनुप्रास, यमक और श्लेष। उसके बाद आपके अर्थ अलंकार में जैसे आपका उपमा अलंकार हो गया, उत्प्रेक्षा अलंकार, रूपक अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार, ये आपसे ज्यादा पूछे जाते हैं। और साथ में जोड़ दीजिए दृष्टांत अलंकार। ठीक है, दृष्टांत अलंकार क्या होता है? जहां उपमेय और उपमान तथा उनके साधारण धर्मों में बिंब प्रतिबिंब भाव होता है वहां पर आपका दृष्टांत अलंकार हो जाता है। यानी कि जहां पहले कोई कथन कहा होता है किसी काव्य के अंदर, पहले में कोई कथन है और दूसरी वाली पंक्ति उसका पुष्टि कर देता है, वहां पर आपका दृष्टांत हो जाता है। ठीक है, यानी कि उपमेय और उपमान दो पंक्तियां हैं, दोनों में तुलना की जाएगी, एक जगह पर एक पंक्ति की तुलना दूसरे के साथ की जाएगी जो बात वहां पर कही गई है, और दूसरी वाली पंक्ति पहले वाले की पुष्टि कर देगी, वहां पर आपका दृष्टांत अलंकार हो जाता है। एग्जाम्पल से समझेंगे, आपके सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। जैसे पापी मनुज भी आज मुख से राम राम निकालते, देखो भयंकर भेड़िए भी आज आंसू ढालते। तो अब आप यहां पे समझ गए होंगे कि ये वाला, इसकी तुलना इसके साथ की जा रही है कि जो पापी मनुष्य हैं वो भी आज अपने मुंह से राम राम निकाल रहे हैं, और इसकी तुलना इसके साथ की जा रही है जैसे जो भेड़िए हैं वो भी आज आंसू निकाल रहे हैं। तो पहले वाले लाइन में जो बात कही जा रही है उसी का प्रतिबिंब हमें, उसी का जो रिफ्लेक्शन है, उसी बात की पुष्टि हमें दूसरे में मिलती है, वहां पर आपका दृष्टांत अलंकार हो जाता है। जैसे हमने ऊपर पढ़ा कि उपमेय और उपमान और उनके दोनों जो उनके साधारण धर्म हैं उनमें बिंब प्रतिबिंब का भाव हो जाता है। तो यहाँ पर भी भाव वही है कि जैसे पापी मनुष्य आज राम राम निकाल रहे हैं अपने मुंह से, ये तो वैसे ही है जैसे जो भेड़िए हैं वो रो रहे हैं। तो तुलना दोनों की हो गई है और ये उसी की पुष्टि यहाँ पर कर रहा है। जैसे एक मयान में दो तलवार कभी नहीं रह सकती, किसी और पर प्रेम नारियां पति का क्या सह सकती हैं। तो यहां पर इसका मतलब क्या है कि जैसे एक मयान में दो तलवारें कभी नहीं रह सकती हैं, वैसे ही असंभव है कि जो कोई नारी है वो अपने पति को किसी दूसरी स्त्री के साथ यहाँ पर देख सके, तो वो भी असंभव है। और उसी प्रकार असंभव है जिस प्रकार एक मयान में दो तलवारों का रहना असंभव है। ठीक है, तो पहले की जो यहाँ पर पुष्टि है, जहां पहले में कोई कथन कहा गया है और दूसरे में उसकी पुष्टि हो रही है, वहां पर आपका दृष्टांत अलंकार हो जाता है। जैसे यहां पर देखिए, बसे बुराई जासु तन ताही को सम्मान, भलो भलाई काही छोड़िए खोटे ग्रह जपदान। यानी कि जो बुरे हैं उनका तो सम्मान किया जा रहा है, ये तो ठीक उसी प्रकार है जैसे जो भला भला कहे आप उनको छोड़ रहे हैं और जिनमें खोट है आप उनको दान दे रहे हैं। तो उसकी पुष्टि यहां पर कर दी है ना कि पहले संसार में क्या हो रहा है, जो बुरे लोग हैं उनको तो सम्मान दिया जा रहा है, ठीक उसी प्रकार जैसे जो भला भला कहने वाले हैं उनको छोड़कर जो खोट वाले हैं उनको दान दिया जा रहा है। तो इसकी पुष्टि यहां पर हो गई। इसी प्रकार यहां पर भी समझिए पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। तो यहां पर भी पहला वाला क्या कह रहा है, इसका जो अर्थ है कि लगातार आपको अभ्यास करते रहना चाहिए। अभ्यास करने से ही जो जड़मति होता है, जो मंदबुद्धि होता है, वो भी बुद्धिमान बन जाता है। जैसे जब बार बार कुएं से रस्सी को खींचते हैं तो वहां पर जो पत्थर है उस पर निशान बन जाते हैं रस्सी के। उसी प्रकार लगातार अगर आप अभ्यास करेंगे तो आप जो मंदबुद्धि हैं वो भी यहाँ पर क्या हो सकते हैं, बुद्धिमान बन सकते हैं। तो एक की जो कथन है उसकी पुष्टि दूसरा कर दे, उसका प्रतिबिंब हमें दूसरे में दिखाई दे, उसी का अर्थ हमें दूसरे में दिखाई दे, वहां पर आपका दृष्टांत अलंकार हो जाता है। उम्मीद है ये वाला आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करेंगे विरोधाभास अलंकार के बारे में। विरोधाभास अलंकार जहां पे विरोध ना होने पर भी विरोध का आभास होता है, विरोधाभास हमें वहां पर देखने को मिलता है, उसे कहते हैं विरोधाभास अलंकार। जैसे यह अनुरागी चित्त की गति समुझे ना ही कोई, ज्यों ज्यों बढ़े, यहां पर बढ़े होगा, श्याम रंग त्यों त्यों उज्जवल हुए। तो यहां पर क्या बताया जा रहा है, यहां पर श्याम रंग में डूबने पर भी उज्जवल होने में विरोधाभास हमें देखने को मिल रहा है, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है, कोई विरोधाभास यहां पर नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा विभावना अलंकार। जहां पर कारण का अभाव होने पर भी कार्य हो रहा हो वहां पर आपका विभावना अलंकार हो जाता है, ठीक है। जैसे यहां पर अगर हम बात करें बिनु पद चले सुने बिनु कानु, यानी बिना पैर के भी वो चल रहे हैं और बिना कान के भी वो सुन रहे हैं। तो जहां पर कारण नहीं है, जरिया नहीं है, फिर भी कार्य हो रहा है, ठीक है। सुनने के लिए कान नहीं है लेकिन सुना जा रहा है, चलने के लिए पैर नहीं है, चला जा रहा है, तो यहां पर इसका अर्थ यही निकलता है। तो जहां पर बिना कारण के फिर भी कार्य हो रहा हो वहां पर आपका क्या होता है, विभावना अलंकार वहां पर हो जाता है, ठीक है। तो इसको आपको याद करना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट 10 टॉप हमने अलंकार देखे अर्थ अलंकार में, और भी आपके इंपॉर्टेंट अर्थ अलंकार हैं लेकिन वहां से आपके ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते, इन टॉप 10 से ही बनते हैं। और साथ में हमने जो टॉप 4 ऊपर देखे आपके शब्दा अलंकार में। अलंकार आपके और ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएंगे जब हम इनके प्रैक्टिस सेट को यहाँ पर शुरू करेंगे। अब हमारा व्याकरण वाला पोर्शन खत्म हो चुका है। आज के इस मास्टर वीडियो में जो हमारे बचे हुए व्याकरण का सेक्शन था उसको हमने कवर कर लिया है। अब कोशिश करेंगे जल्द से जल्द आपकी जो हिंदी की प्रैक्टिस सेट सीरीज़ हैं उनको यहाँ पर शुरू कर दिया जाए, जिसमें आपका ये सारा व्याकरण भी प्रैक्टिस हो जाएगा और साथ-साथ में आपका हिंदी साहित्य वाला पोर्शन भी, उसके भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि हिंदी साहित्य पर आपका एक अलग सा मास्टर वीडियो आना है जो आपको बहुत जल्द यहाँ पर मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस मास्टर वीडियो में हमने hindi vyakaran के कई सारे महत्वपूर्ण टॉपिक्स को यहाँ पे कवर किया। हमने visheshan को देखा, हमने kriya visheshan को देखा, समुच्चय बोधक शब्दों को देखा, संबंध बोधक को देखा। उसके अलावा हमने viram chinh, vakya parichay, लिंग, वचन और alankar, इन सबको हमने आज के वीडियो में कवर किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो, ये मास्टर वीडियो हिंदी का पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.